तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे बैक्टीरियोफाज लेमडा बेस्ड वेक्टर्स को और Cosmids को, ठीक है। बैक्टीरियोफाज लेमडा आप पढ़ चुके हैं। बैक्टीरियोफाज लेमडा ये एक फाज वायरस है जो इन्फेक्ट करता है ई कोलाई को। फाज वायरस उनको बोलते हैं जो किसी बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करते हैं और उसे किल कर देते हैं, ठीक है। किल करने का मतलब है वो अपने बहुत सारे वायरल पार्टिकल्स बनाते हैं जिसकी वजह से फाइनली बैक्टीरियल सेल की क्या होगी, लिसिस हो जाएगी, ठीक है। तो इसमें हम लोग बैक्टीरियोफाज लेमडा बेस्ड वेक्टर्स क्या है उनको डिस्कस करेंगे और Cosmids क्या होते हैं, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्लास है वेक्टर्स की, हम लोग इन दो टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। अगले टॉपिक में हम लोग डिस्कस करेंगे फॉस्मिड्स को, नाम सुना होगा, या बैक्टीरियल आर्टिफिशियल क्रोमोसोम्स। साथ में हम लोग फिर ये बैक्टीरिया के लिए होंगे वेक्टर्स। मैं लास्ट में सटल वेक्टर की बात करूंगा, सटल वेक्टर क्या होते हैं, और then इसके बाद हम लोग ईस्ट के लिए बात करेंगे कि यूकैरियोटिक सेल ईस्ट में कौन कौन से वेक्टर्स यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो इन सारी चीजों पर हम लोग पहले भी डिस्कशन कर चुके हैं कि बैक्टीरिया के लिए वेक्टर्स क्या होंगे, then eukarya में ईस्ट के लिए, प्लांट के लिए और एनिमल्स के लिए वेक्टर्स क्या होंगे, हम लोग उन टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बैक्टीरियोफाज लेमडा बेस्ड वेक्टर्स को हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। बैक्टीरियोफाज लेमडा में डिस्कस कर चुका हूं और उम्मीद है आप लोगों को याद होगा, बैक्टीरियोफाज लेमडा का जीनोम साइज काफी बड़ा है। जीनोम साइज कैसा है? काफी बड़ा है। याद आ रहा हो तो 49 केबी या अराउंड 50 केबी के अराउंड आपने पढ़ रखा है, ठीक है। ऑन एन एवरेज ये लगभग 48.5 केबी का होता है, तो हम लोग 49 या 50 केबी के अराउंड बोलते रहते हैं, एक जनरल कॉन्सेप्ट। जबकि एक आइडियल वेक्टर का साइज कितना होना चाहिए? लेस देन 10 केबी। एक आइडियल वेक्टर का साइज लेस देन 10 केबी होना चाहिए, जबकि बैक्टीरियोफाज लेमडा का जीनोम साइज 50 केबी है, ठीक है। तो नो डाउट पहले ही केस में, पहले ही राउंड में आपको ये बात तो समझ में आ गई है कि यहां पर प्रॉब्लम आने वाली है। बैक्टीरियोफाज लेमडा को एज ए वेक्टर डेवलप करने में आपको एक प्रॉब्लम फेस करना है कि इसका साइज कैसा है, बड़ा है। समझ में आ रहा है? कुछ और भी प्रॉब्लम्स हैं जिनको हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। यदि ई कोलाई के लिए वेक्टर्स डेवलप करना है तो bacteriophage lambda हमारे पास एक बेहतर ऑप्शन हो सकता है। दूसरा क्वेश्चन ये है, हम वायरस बेस्ड वेक्टर्स डेवलप करेंगे तो उससे क्या फायदा होगा, जबकि ई कोलाई के लिए तो प्लाज्मिड अवेलेबल है। मेरा जो क्वेश्चन है मैं उसे रिपीट कर रहा हूं, फिर इस पॉइंट को समझें। अभी तक आप लोगों ने जो पीवीआर या पीयूसी वेक्टर्स के बारे में पढ़ रखा है वो ई कोलाई में यूज होते हैं, ठीक है। तो जब ई कोलाई के लिए हमारे पास ऑलरेडी वेक्टर्स अवेलेबल है तो फिर इतना ज्यादा मेहनत क्यों की जाए वायरसेस पर कि उन्हें एज ए, उन्हें एज ए वेक्टर्स डेवलप किया जाए। हम ये मेहनत कहां कर सकते थे? एनिमल्स के लिए और प्लांट के लिए, वहां भी तो कर सकते थे। बात समझ में आ रहा है? लेकिन हम virus based vector E coli के लिए क्यों डेवलप कर रहे हैं, पहला क्वेश्चन, ठीक है। तो इसका आंसर एक सबसे जो सिंपल आंसर है और जो आपको हमेशा ध्यान रखना वो ये है कि plasmid vectors की अपनी एक लिमिटेशन है, ठीक है। आइडियली वो 5 केबी के अराउंड तक ही कोई भी DNA molecule, foreign DNA molecule ले जा सकते हैं, ठीक है। कुछ वेक्टर्स में ये वैल्यू 7 टू 8 या 9 केबी तक जा सकती है, लेकिन आइडियली कितना ले जा सकते हैं? 5 केबी। 5 केबी का डीएनए ही आप क्लोन कर सकते हैं प्लाज्मिड के बेस पर, लेकिन जीन्स तो बहुत बड़े हो सकते हैं। आपको डीएनए को क्लोन करने के लिए किसी डीएनए का सेगमेंट 10 केबी, 20 केबी या 50 केबी भी तो हो सकता है। तो यदि बड़ा डीएनए आपको कॉपी करना है, कोई बड़ा जीन कॉपी करना है, तो plasmid vectors कैपेबल नहीं है। समझ में आ रहा है? तो इस वजह से हमें दूसरे ऐसे वेक्टर्स पर जाना होगा जो बड़े से बड़े डीएनए सेगमेंट को क्या कर सकें, कॉपी कर सकें। तो हमारे लिए एक बेहतर ऑप्शन कौन होंगे? Bacteriophage lambda. दूसरा इंपॉर्टेंट जो पार्ट है जो इन प्रोसीजर्स को बहुत आसान बना देगा bacteriophage lambda को एज ए वेक्टर यूज करना, वो ये है कि यदि हम लोग इनको एज ए वेक्टर्स डेवलप करते हैं, एज ए वेक्टर्स डेवलप करते हैं, तो ये बैक्टीरियोफाजेस नेचुरली बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करेंगे, ठीक है। ये अपने कैप्सिड में जो फॉरेन डीएनए है या कहे recombinant dna है उसको क्या करेंगे, पैक करेंगे, ठीक है, और एज ए वायरल पार्टिकल ही असेंबल होंगे। अर्थात जो recombinant dna हम लोग बनाएंगे वो recombinant DNA as a viral DNA he function करेगा, लेकिन उसमें recombinant dna भी प्रेजेंट है और एक कंप्लीट वायरल पार्टिकल बनेगा, ठीक है, जिसे आप विरियन कहते हैं। Extra cellular complete viral particle को विरियन कहते हैं। और ये वायरस क्या करेगा, नेचुरली बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करेगा।
तो हमारे सामने ये जो प्रॉब्लम है कि हम एक recombinant dna को इंसर्ट करेंगे किसी होस्ट सेल में, वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ये वायरसेस क्या करेगा, यदि हम लोगों ने इसे एज ए वेक्टर डेवलप कर लिया तो ये recombinant dna को अपने आप, अपने से ही क्या करेगा, अपने कैप्सिड में पैक कर लेगा, as a natural virus bacteria को इन्फेक्ट करेगा। तो हमारी ये दूसरी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी कि हम सेल के अंदर recombinant dna को कैसे ले जाएं। समझ में आ रहा है? इस वजह से यदि हम bacteriophage वेक्टर्स को डेवलप कर पाते हैं तो ये हमारे लिए दो कारणों से इंपॉर्टेंट होगा। एक तो बड़े डीएनए को कॉपी कर पाएंगे, क्लोनिंग कर पाएंगे, और दूसरा जो प्रोसीजर है वो भी कैसा होगा, आसान हो जाएगा। समझ में आ रहा है? और डेवलप कर लिए गए हैं तभी आप पढ़ भी रहे हैं। तो bacteriophage lambda को एज ए वेक्टर डेवलप करने के लिए, ठीक है, डेवलप करने में क्या प्रॉब्लम्स थी, उनको कैसे सॉल्व किया, ठीक है, और ये कितना बड़ा डीएनए कॉपी कर सकते हैं, और bacteriophage lambda बेस्ड किस तरह के वेक्टर्स हैं, उसमें आप दो क्लासेस पढ़ेंगे, insertion and replacement vectors. Insertion और रिप्लेसमेंट वेक्टर्स में क्या डिफरेंस है, दोनों की कैपेबिलिटीज में क्या डिफरेंस है, और then इसके बाद हम लोग प्लाज्मिड और बैक्टीरियोफाज को, ठीक है, यूजफुल कैरेक्टर्स को जोड़ करके नाम देंगे Cosmids का, उनकी स्टडी करेंगे। ठीक है, ये ध्यान रखेंगे सभी लोग। तो आगे बढ़ा जाए, जो मैंने अभी क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कस किए समझ पा रहे हैं। Bacteriophage lambda को एज ए वेक्टर क्यों डेवलप किया, ये हमारी दो तरह की प्रॉब्लम्स को क्या करेंगे, सॉल्व कर देंगे। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो जब भी हम लोग वेक्टर्स के ऑप्शंस पर आते हैं, किसी डीएनए को क्लोन करने के लिए हमें क्या चाहिए, वेक्टर्स चाहिए, ठीक है। तो आपने जब मैंने रिकॉम्बिनेंट का इंट्रोडक्शन पढ़ाया तो सेकेंड स्टेप में मैंने आपसे जो हेडिंग था वो था selection of vectors, selection of vectors पढ़ा था ना। तीसरे स्टेप में आपने स्टडी किया था फॉर्मेशन ऑफ recombinant dna. तो सिलेक्शन ऑफ वेक्टर का मतलब है वेक्टर आपके पास होंगे, आपको कौन सा वेक्टर सेलेक्ट करना है ये तो हमें देखना पड़ेगा, हम किस सेल में डीएनए को क्लोन करना चाहते हैं और डीएनए का साइज क्या है, ठीक है। A variety of vectors based on lambda bacteriophage have been developed for cloning DNA in E. coli. कोई क्वेश्चन मार्क नहीं है, bacteriophage lambda ई कोलाई का वायरस है, इस वजह से जो भी वेक्टर्स bacteriophage lambda बेस्ड हैं, जो भी डेवलप हुए हैं, वो ई कोलाई में डीएनए को क्लोन करने के लिए डेवलप किए गए हैं, ठीक है। The primary use of these vectors to clone large piece of DNA, एक बड़े डीएनए को क्या कर सकते हैं, क्लोन कर सकते हैं, ठीक है, फ्रॉम 5 टू 25 केबी, 25 केबी के राउंड तक हम लोग किसी भी फॉरेन डीएनए को क्लोन कर सकते हैं bacteriophage lambda बेस्ड वेक्टर्स पर, वेक्टर से, ठीक है। जबकि यदि हम लोग प्लाज्मिड बेस्ड पर जाएंगे तो ऑन एन एवरेज 5 केबी, कितना हो जाएगा? 5 केबी। तो ये लिमिटेशन था बैक्टीरियोफाज प्लाज्मिड्स में, ठीक है, 5 केबी के अराउंड, और bacteriophage lambda इस लिमिटेशन को आगे तक लेके जा सकते हैं और अराउंड 25 केबी तक डीएनए को कॉपी किया जा सकता है, ठीक है। Most of which are too large to be handled by plasmid vector. इतने बड़े डीएनए को हम लोग कॉपी कर सकते हैं बैक्टीरियोफाज से, जो plasmid vectors के लिए कैसा है, कॉम्प्लिकेशन क्रिएट करेगा, वो उसे हैंडल नहीं कर सकते। इसको हम लोगों ने पहले भी डिस्कस किया, ठीक है। bacteriophage lambda एक डबल स्टैंडर्ड डीएनए वायरस है और ये ई कोलाई को हाई एफिशिएंसी के साथ क्या कर सकता है, इन्फेक्ट कर सकता है। जीनोम साइज कितना है? 29 केबी। जीनोम साइज कितना है? 29 केबी। बहुत सारे स्टूडेंट बैग लेके आते हैं, सॉरी 49, बहुत सारे स्टूडेंट यहां पर बैग लेके आते हैं, लाते हो ना? बैग में क्या रख सकते हो? यहां से आप बाहर निकले, कई लोग स्कूटी लेके आते हैं, स्कूटी उठा के बैग में रख ली। फिर आप आगे जाएंगे, वहां पर आपको टेम्पो स्टेशन मिलेगा, टेम्पो उठा के बैग में रख लिया। मेट्रो स्टेशन मिल गया, उसको उठा के रख लिया। जो मैं क्वेश्चन कर रहा हूं उसको ध्यान से सुनिए, क्या आप रख सकते हैं या उसमें एक लिमिटेड स्पेस, ठीक है। यदि लिमिटेड स्पेस है तो आप लिमिटेड चीजें ही रख सकते हैं, कुछ नोटबुक रख सकते हैं, ठीक है, कुछ बहुत और भी आप रख सकते हैं, उसके अलावा बहुत ज्यादा कुछ नहीं रख सकते। हम लोग अपना डिस्कशन भी बैक्टीरियोफाज में यहीं से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। ये इसका कैप्सिड है, क्या है? जैसे किसान की एक झोपड़ी होती ना खेत के पास, उसी तरह से वायरस के पास एक प्रोटीन की झोपड़ी होती जिसे क्या कहते हैं, उसमें अपने डीएनए को, अपनी आत्मा को बंद कर लेता है, जैसे धूल पानी वगैरह से बच सके। बात समझ में आ रहा है? इस कैप्सिड का कोई बहुत रोल नहीं है इस वायरस की रेप्लिकेशन में, क्योंकि वायरस का जो एक्टिव कंपोनेंट है वो कौन है, उसका जीनोम ही है, ठीक है। ये दूसरे फंक्शन परफॉर्म कर सकता है, अब हम लोग उस पर नहीं जा रहे हैं। तो कैप्सिड क्या है आप लोग समझ गए होंगे, जो वायरस के ऊपर का अपना एक आवरण है उसे क्या बोलते हैं, कैप्सिड। ये प्रोटीनीसियस होता है। कई बार वायरसेस पर ये एक लिपिड की लेयर भी हो सकती है, उनको इनवेलप्ड वायरस कहते हैं। क्या कहते हैं? और वो जो लेयर है लिपिड की, वो वायरस ने नहीं बनाई है, बल्कि जब वायरस एक सेल से बाहर निकल रहा था सेल के लिसिस के बाद, तो उसी के मेम्ब्रेन फ्रेगमेंट्स को इसने अपने फ्रेगमेंट से अपने आप को कवर कर लिया था।
ठीक है, समझ में आ रहा है क्यों कवर कर लिया था? उसका भी एक सेलेक्टिव एडवांटेज है। वो सेल की अपनी प्लाज्मा मेम्ब्रेन थी और उस मेम्ब्रेन से उसने क्या किया, अपने आप को कवर कर लिया। इस वजह से इनका मूवमेंट आसान हो जाता है एक किसी भी मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म। ध्यान रखेंगे। अब यहां पर ध्यान दें, इस कैप्सिड में ये 29 केबी का डीएनए क्या करता है, रख सकता है। कितने केबी का? 29 केबी का डीएनए रख सकता है। समझ में आ रहा है? सॉरी मैं बार बार 29 बोल रहा हूं, 49 केबी का डीएनए रख सकता है। यहां पर ध्यान दीजिएगा सभी लोग, ठीक है। इस कैप्सिड में बहुत ज्यादा स्पेस नहीं है कि और ज्यादा डीएनए रखा जा सके, केवल और केवल एडिशनल 3 केबी डीएनए और रखा जा सकता है। तो 29 प्लस 3, मुझे पूरी उम्मीद है सही आंसर आएगा, कितना होगा? 52। तो मैक्सिमम कितना डीएनए आ सकता है इसके कैप्सिड में, बताइए? 52। यहां प्रॉब्लम है, हम लोग एक डीएनए को कॉपी करना चाहते हैं, डीएनए के क्लोन बनाना चाहते हैं। वायरस का जीनोम कितना है? 49 केबी का, और इसके कैप्सिड में 49 के साथ साथ 3 केबी डीएनए एडिशनल आ सकता है। इसका मतलब लिमिटेशन केवल इतनी है कि ये वायरस केवल और केवल 3 केबी डीएनए एडिशनल ले जा सकता है। समझ में आ रहा है? एक बड़ी प्रॉब्लम ये है, इसका मतलब आपको इस प्रॉब्लम से पार पाना होगा, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना होगा इन वायरसेस को एज ए वेक्टर डेवलप करने के लिए। समझ में आ रहा है? ठीक है, ये जीनोम साइज ध्यान रखेंगे। दो मेन प्रॉब्लम्स हैं बैक्टीरियोफाज को एज ए वेक्टर डेवलप करने में। कितनी प्रॉब्लम है? दो प्रॉब्लम है, ठीक है। पहली प्रॉब्लम पैकेजिंग को लेकर के है। इसके कैप्सिड में केवल और केवल 52 केबी का डीएनए ही पैक हो सकता है, जबकि इसका जीनोम साइज कितना है? 49 केबी। और एक तरफ हम कह रहे हैं कि 25 केबी के अराउंड हम डीएनए को क्लोन कर सकते हैं वाया bacteriophage vectors, ठीक है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना होगा। तो मैं बात कर रहा हूं बैक्टीरियोफाज को एज ए वेक्टर्स डेवलप करने में दो प्रॉब्लम्स क्या हैं, ठीक है। उन प्रॉब्लम को हम लोगों ने कैसे सॉल्व किया, इससे आप इनकी इंपॉर्टेंस समझ पाएंगे और इनकी कैरिंग कैपेबिलिटी भी समझ लेंगे। तो इन प्रॉब्लम्स के साथ हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, इनका आंसर जानेंगे और आप उसी में भी समझेंगे बैक्टीरियोफाज को एज ए वेक्टर कैसे डेवलप किया गया, ठीक है। समझ में आ रहा है? A DNA molecule is more than more than 22 KB can not be, बताइए, उसके हेड स्ट्रक्चर में पैक नहीं हो सकते हैं यदि डीएनए का साइज कितने केबी से ज्यादा है।
52 से ज्यादा है तो पैकिंग नहीं हो सकती, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। And infective phage particle are not form, यदि ये पैकेजिंग नहीं होगी तो एक इन्फेक्शियस वायरल पार्टिकल नहीं बनेगा। This severely limits the size of DNA fragment that can be inserted into an unmodified lambda vector. ये एक लिमिटेशन है कि आप Lambda Vectors में अपने डिजायर्ड डीएनए को या बहुत बड़ा डिजायर्ड डीएनए आप इंसर्ट नहीं कर सकते। एक प्रॉब्लम ये है, प्रॉब्लम आप समझ गए होंगे, ठीक है। कितना डीएनए आ सकता है? 52 केबी, और इसका अपना खुद का जीनोम 49 केबी का है, 49 केबी, तो इसका मतलब आप 3 केबी का फॉरेन डीएनए ही ऐड कर सकते हैं, ये इसकी लिमिटेशन है, ठीक है। दूसरे पॉइंट पर हम लोग डिस्कशन कर चुके हैं, दूसरे पॉइंट पर डिस्कशन कर चुके हैं, ठीक है। जब आप, मैंने आपको मैथमेटिकल रिलेशन बताया रिस्ट्रिक्शन साइट का, तो वहां पर लेमडा फाज के बारे में बताया था। एक रिस्ट्रिक्शन साइट कितनी, ठीक है, कितने न्यूक्लियोटाइड या बेस पेयर बाद हो सकती है, उसका हम लोगों ने कैलकुलेशन किया था। फोर की पावर में नंबर ऑफ बेस पेयर्स हम लोगों ने ऐड किए थे कि रिस्ट्रिक्शन साइट में नंबर ऑफ बेस पेयर्स कितने, इसी बेसिस पर। और वहां पर मैंने आपको लेमडा फाज के जीनोम के बारे में बताया था कि जो मैथमेटिकल रिलेशन है, ठीक है, वो एक्चुअल वैल्यू से मैच नहीं करते हैं, एक्चुअल कंडीशन से मैच नहीं करते। दूसरी प्रॉब्लम क्या है, सभी लोग ध्यान से समझिए। लेमडा वायरस का जीनोम साइज बहुत बड़ा है और इस वजह से इस जीनोम में multiple restriction sites, multiple restriction site. अब यहां इस प्रॉब्लम को समझिएगा, यदि हम लोग इसे इको आर वन से ट्रीट कर दें, ये सभी मान लेते हैं इको आर वन की साइट से, तो रिजल्ट क्या होंगे बताइए। पूरा का पूरा वायरल डीएनए छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स में कन्वर्ट हो जाएगा और किसी काम का नहीं रहेगा। तो दूसरी प्रॉब्लम है मल्टीपल रिस्ट्रिक्शन साइट्स का प्रेजेंट होना, जो कॉमन रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स हैं जो यूज करते हैं recombinant dna technology में, ठीक है, उनकी recombination sites multiple time repeat होती हैं। इस वजह से यदि हम किसी भी एक एंजाइम को यूज करते हैं तो इस डीएनए का, इस जीनोम का फ्रेगमेंट्स में ब्रेक हो जाना, ठीक है, ये कॉमन है और ये फ्रेगमेंट्स में ब्रेक हो जाएगा और इस तरह से आप जो एक इंटैक्ट recombinant dna बनाना चाहते हैं वो नहीं बनेगा। ये दो प्रॉब्लम है। ये पॉइंट समझ में आ रहा है। अब इन प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे बताइए, इन प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे?
वायरस को कोरोना का इंजेक्शन लगा देंगे, वैक्सीन लगा दी जाएगी और बता दिया गया कि तुम अब रिस्ट्रिक्शन एंजाइम रेजिस्टेंस शो करोगे, रेजिस्टेंट डेवलप हो गया रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के द्वारा। ठीक है, तो दुखी होने की जरूरत नहीं है, इनमें हम लोग चेंज कर लें। क्या कर लेंगे, चलिए देखते हैं क्या चेंज करेंगे। मैं फिर कहूंगा बैक्टीरियोफाज आप पढ़ चुके हैं, इसमें तो आप ना बोल नहीं सकते, कई लोग बोल नहीं रहे, पढ़ चुके हैं नहीं पढ़ चुके हैं, बिल्कुल पढ़ चुके हैं। उसमें आपने आपने दो साइकिल्स के बारे में पढ़ रखा है, ग्रोथ साइकिल्स के बारे में, लेटिक और आप किस तरह का वेक्टर डेवलप करना चाहेंगे, जो लाइसोजेनी में चला जाए या जो लिटिक में रहे। लाइसोजेनी में चला गया तो आप क्या वहां रिसर्च में वहां लिए लाइट लालटेन बैठे रहेंगे, कब वायरस निकलेगा और कब हमारी रिसर्च आगे बढ़ेगी। तो यदि आप वेक्टर डेवलप करना चाहते हैं तो आपको लाइसोजेनी में नहीं जाने देना है, क्योंकि लाइसोजेनी में चला गया तो सो गया वो। समझ में आ रहा है? तो क्यों ना हम लोग जो लाई, लाइटिक साइकिल के लिए जो जीन्स जिम्मेदार थे उनको हम छोड़ दें और जो लाइसोजेनी के लिए जिम्मेदार थे उनको हटा दें, उनको डिलीट कर दें। डिलीट करने से क्या होगा, साइज छोटा हो जाएगा, वायरस का जीनोम साइज छोटा हो जाएगा। इस वजह से हम लोग बड़े इंसर्ट, बड़े डीएनए को उसमें इंसर्ट कर सकते हैं। तो पहली प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर लेंगे, ऐसी जीन्स जो रिस्पॉन्सिबल थी लाइसोजेनी के लिए उनको हम लोग रिमूव कर देंगे, डिलीट कर देंगे। लेकिन हम लोग उन जीन्स को डिलीट नहीं करेंगे जो जीन्स रिस्पॉन्सिबल हैं, ठीक है, लाइटिक ग्रोथ के लिए या बेसिकली कहें वायरस के रेप्लिकेशन के लिए और उसके डीएनए की पैकेजिंग के लिए इन कैप्सिड, उनको रिमूव नहीं करेंगे। ये सभी लोग ध्यान रखोगे तो पहली प्रॉब्लम को तो बहुत आसानी से हम लोग सॉल्व कर लेंगे। जो डीएनए पोर्शन डिलीट करेंगे उसे बोलेंगे नॉन इसेंशियल। क्या बोलेंगे? Non essential. और इसको डिलीट करने से लगभग 15 केबी का स्पेस क्रिएट हो जाएगा। कितने केबी का? और 3 केबी एडिशन लगा सकते थे, तो टोटल कितने केबी का? 18 केबी का स्पेस आ जाएगा। समझ में आ रहा है? ठीक है, तो नॉन इसेंशियल रीजन अर्थात वो डीएनए सेगमेंट, वो जीन्स जो रिस्पॉन्सिबल थी लाइसोजेनी के लिए, उनको डिलीट कर दिया जाएगा। पहली प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेंगे। First problem solved by the removal of segment containing most of the genes involved in lysogenic infection cycle, but the lytic cycle is इसको इफेक्ट नहीं करेंगे, क्योंकि यदि इसको इफेक्ट करेंगे तो वायरस के जो रेप्लिकेशन और उसकी जो पैकेजिंग की प्रोसेस है उस पर इफेक्ट आ जाएगा। ठीक है, this removed lambda DNA segment is up to 15 KB, कितने तक हो सकता है? 15 केबी। ठीक है, कॉल्ड नॉन इसेंशियल रीजन। अब देखिए यहां पर आपको एक, एक पॉइंट, टेक्निकल पॉइंट याद रखना है। जब नॉन इसेंशियल रीजन को रिमूव किया तो स्पेस लगभग कितने केबी का? 15 केबी, और 3 केबी नेचुरली ले जा सकता था, टोटल कितने केबी का हो गया? 18 केबी। ध्यान रखेंगे, ये कुछ बेसिक पॉइंट को आपको ध्यान रखना है। ठीक है, the non essential region lies between the position 20, ठीक है, एंड 5 ऑन द मैप। इस मैप में देखा जाए तो ये पोजीशन है 20, ये कौन सी है? 20, और ये कौन सी है? 35। ठीक है, अब मैं बहुत जीन में नहीं जा रहा हूं, C one, C two, C three, then इसके बाद एक्साइजेस जीन वगैरह आप लोगों ने पढ़ रखे हैं। ठीक है, और bacteriophage lambda में तो देखिए इस पोर्शन का, इस रीजन का डीएनए हम लोगों ने क्या किया, डिलीट कर दिया, 20 से लेकर के 35, तो 15 केबी का डीएनए क्या कर दिया, डिलीट कर दिया, बाकी पोर्शन को लाइगेट कर लिया। इस तरह से नॉन इसेंशियल रीजन को हटा दिया, जिससे इसकी लाइसोजेनिक साइकिल में जाने की कैपेबिलिटी खत्म हो चुकी है। अब ये केवल और केवल लाइटिक साइकिल में जाएगा, और हमारे लिए यही बेहतर है, क्योंकि जितनी ज्यादा से ज्यादा कॉपी बनाएगा उतना ज्यादा हमें क्या मिलेगा, डीएनए मिलेगा। After removal of non essential region 18 KB of new DNA can be added into genome. Genome में कितने केबी का डीएनए ऐड कर सकते हैं? 18 केबी क्यों ऐड कर सकते हैं, आपको आपको इसका आंसर पता है। ठीक है, तो 20 और 35 के बीच के रीजन्स को क्या करेंगे, डिलीट कर देंगे। लगभग 15 केबी का डीएनए डिलीट कर दिया और इस तरह से लगभग 18 केबी का एक डीएनए इंसर्ट इसमें लगाया जा सकता है। ये पहली प्रॉब्लम थी जिसे सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, अब दूसरी प्रॉब्लम पर आते हैं। दूसरी प्रॉब्लम क्या है? दूसरी प्रॉब्लम क्या है? दूसरी प्रॉब्लम है मल्टीपल रिस्ट्रिक्शन साइट्स का होना। किसका होना? ठीक है, इको आर वन के रिस्ट्रिक्शन साइट बताइए क्या है, यही तो है ना। यदि restriction site multiple time repeat होती किसी एक एंजाइम के लिए तो प्रॉब्लम यह है जब आप एंजाइम से ट्रीट करेंगे उस जीनोम को तो मल्टीपल फ्रेगमेंट हो जाएंगे और जो हम एक डीएनए बनाना चाहते हैं, एक इंटैक्ट recombinant dna, वो नहीं बनेगा क्योंकि डीएनए फ्रेगमेंट से ब्रेक हो जाएगा। ठीक है, तो हमें रिको जो रिस्ट्रिक्शन साइट है उनमें चेंज करना होगा। उनमें क्या करना होगा? चेंज। दूसरे प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए रिस्ट्रिक्शन साइट्स में क्या करना होगा? चेंज करना होगा। ठीक है, ध्यान रखेंगे। जैसे ये साइट है, इसमें यहां हम लोग क्या लगा दें, सी लगा दें, तो अभी को आर वन की साइट तो नहीं रहा।
तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, यदि हमें इको आर वन या किसी दूसरे एंजाइम्स की जो रिस्ट्रिक्शन साइट्स हैं उनमें चेंज करना है, उनसे इनसेंसिटिव बनाना है, तो उनकी रिस्ट्रिक्शन साइट के न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस में चेंज करना होगा। क्या करना होगा? चेंज। ऐसा करने के लिए कौन सा प्रोसीजर यूज कर सकते हैं? साइट डायरेक्टेड म्यूटाजेनेसिस। क्या कर सकते हैं? पर्टिकुलर साइट पर क्या करें? म्यूटेशन करें, न्यूक्लियोटाइड को चेंज करें, ये हमारे पास ऑप्शन होगा। देखिए दूसरी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमारे पास ऑप्शन क्या है? साइट डायरेक्टेड म्यूटाजेनेसिस। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है, इसमें एक प्रॉब्लम है। bacteriophage lambda का जीनोम साइज कितना है? 49। मान लेते हैं 15 केबी निकाल दिया तब भी 34 का बचा। 15 केबी का डीएनए हम लोगों ने क्या किया, निकाल दिया, फिर भी कितने केबी का अभी जीनोम साइज है? अरे 34 केबी का जीनोम साइज है या नहीं है, समझ नहीं पा रहे। 49 केबी का जीनोम है, 15 केबी रिमूव कर दिया, बताइए कितना बचा? कितना बचेगा? 34 बचेगा। बताइए कितना बचेगा? 34 बच जाएगा। तो इतनी देर से बोल क्यों नहीं रहे? कई लोग मुझे देख रहे हैं, फिर इधर देख रहे हैं, फिर बोर्ड देख रहे हैं, फिर तीन बार ऐसा कर चुके हैं। ठीक है, तो उसी पॉइंट पर आते हैं। साइट डायरेक्टेड म्यूटाजेनेसिस कर सकते हैं, लेकिन जीनोम साइज बहुत बड़ा है और साइट्स मल्टीपल हैं। आप कितनी साइट पर म्यूटेशन करेंगे? एक एंजाइम तो है नहीं, मल्टीपल एंजाइम्स के लिए मल्टीपल साइट्स हैं, मल्टीपल एंजाइम्स के लिए मल्टीपल साइट्स हैं। तो प्रॉब्लम तो यहां पर है कि जब आप साइट डायरेक्टेड म्यूटाजेनेसिस करेंगे तो फिर आपको बहुत समय लगेगा, इसमें तो बहुत चैलेंज होगा। तो फिर दूसरा तरीका क्या कर सकते हैं? दूसरा तरीका क्या हो सकता है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का? दूसरा तरीका क्या हो सकता है? दूसरा तरीका हो सकता है नेचुरल सिलेक्शन। क्या है? नेचुरल सिलेक्शन। नेचुरल सिलेक्शन क्या है? कुछ लोग इवोल्यूशन वाला नेचुरल सिलेक्शन लेके आ जाएंगे कि हमारा काम खत्म, कहेंगे सर एक लाख साल बाद हो पाएगा, तब तक ना आप होंगे और ना हम होंगे ना ये जगह होगी, आप बेकार में चिंता कर रहे हो, हम लोगों को घर जाने दो। ठीक है, नेचुरल सिलेक्शन क्या है?
बताइए। अच्छा, तुम लोग सुनने के लिए तैयार हो ना, तो ठीक है, मैं बता सकता हूं। देखिए नेचुरल सिलेक्शन क्या है, मैं एक उदाहरण से आपको समझाना चाहूंगा और बहुत आसानी से आप समझ जाएंगे। जैसे यदि हम लोग जाएं तो अपने शहरों में घूमें तो बहुत सारे आपने देखा होगा जो गाय हैं वो घूमा करती हैं गलियों में, ठीक है। अब कई लोग शांत हो गए कि हमने तो नहीं देखा, तुम्हें बकरी नजर आती होंगी, लेकिन हम लोग जो लोग समझदार हैं, समाज को सम नजरिए से देख रहे हैं, उन्हें तो वो गाय नजर आएगी। आप लोगों की नजर में बगल से निकलने वाला आदमी भी मच्छर नजर आता है कि ये मच्छर जा रहे हैं, मैं तो आदमी हूं, तो आप उस नजर से नहीं देखेंगे, ठीक है। अब यहां पर ध्यान दीजिएगा, मैं आपसे जो क्वेश्चन कर रहा हूं उस पर ध्यान दीजिएगा। गाय है, सभी के सिर पर दो सींग हैं, ठीक है, लेकिन क्या ऐसी कोई गाय या ऐसा कोई उस पूरी स्पीसीज में कोई ना कोई तो ऐसा मेंबर होगा जिसकी हो सकता है सींग ना हो, डिफेक्टिव हो गई हो, डेवलप ही ना हो पाई हो, हो सकता है ना, होगा ना, केवल ढूंढने की तो जरूरत है। या फिर आप क्या करेंगे, बोले बिना सींग वाली गाय लाना है तो उस देश की पूरे गायों की सींग ही काट दी, बोले साहब इसे सेलेक्ट कर लो, अब तो सारी बिना सींग की है। तो ये तो बड़ा चैलेंज है कि पहले कि आप एक पूरे देश में जाएं और उसकी गायों की सींग काटें, इससे बेहतर ये होगा कि हम क्या करें, उसमें से कोई ढूंढ लें। ये जो नेचुरल सिलेक्शन है वो इसी कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है। किस पर बेस्ड है? इसी कॉन्सेप्ट पर। कोई ना कोई तो बैक्टीरियोफाज ऐसा होगा जो इस इवोल्यूशनरी हिस्ट्री में जिसकी रिस्ट्रिक्शन साइट में म्यूटेशन हो गए हों, रिस्ट्रिक्शन साइट में क्या हो गए होंगे, म्यूटेशन, और वो किसी ना किसी रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लिएज से इनसेंसिटिव होगा। समझ में आ रहा है क्या होगा? इनसेंसिटिव। हमें कुछ नहीं करना है, ई कोलाई का कल्चर लेना है, बैक्टीरियोफाज ऐड करना है, और पहले स्टेप में इको आर वन ऐड कर दिया। क्या ऐड कर दिया? Eco R one. यदि इको आर वन से बैक्टीरियोफाज सेंसिटिव होंगे तो सारे बैक्टीरियोफाज मारे जाएंगे, और जो बैक्टीरियोफाज बच निकलेगा, जो बैक्टीरियोफाज बच निकलेगा, इसका मतलब इको आर वन पर उसका कोई इफेक्ट नहीं है, उसी इको आर वन को, उसी बैक्टीरियोफाज को हम लोग क्या करेंगे, आइसोलेट कर लेंगे, ठीक है। तो बैक्टीरिया की ये कल्चर प्लेट है, जहां पर क्लियर प्लॉक बनेगा इसका मतलब बैक्टीरिया मर गए हैं। तो in presence of Eco R one जहां पर भी क्लियर प्लॉक बनेगा वहां बैक्टीरिया मर रहा है, इसका मतलब मारने वाला वायरस इको आर वन से इनसेंसिटिव है, उसे सेलेक्ट कर लेंगे। ये नेचुरल सिलेक्शन है। अब मैं उस पर बहुत ज्यादा नहीं जा रहा हूं, उम्मीद करता हूं आप लोग इसे समझ गए होंगे, ठीक है। नहीं समझ पा रहे, बताइए।
ये समझ में आ रहा है? जैसे हम सभी लोग बोल लेते हैं, लेकिन हमारे समाज में कुछ ऐसे भी लोग हैं जो नहीं बोल पाते हैं, गूंगे होते हैं। लाखों लोगों में कोई ना कोई तो मिल जाएगा ना, वही कहानी यहाँ है। समझ में आ रहा है? मैं आपको वेक्टर पढ़ा रहा हूं, क्या पढ़ा रहा हूं? तो ये कहानी मैंने आपको बता दी है और हम लोग आगे वेक्टर की तरफ बढ़ रहे हैं, ठीक है। Second problem is solved by either in vitro और natural selection was used to provide strain of lambda that lack the unwanted restriction site. ठीक है, in vitro mutagenesis can be used to change their sequence. For example, EcoR1 का साइट क्या है? यहां देखिए चेंज कर लिया, जीजी लगा दिया, बस इसे बदलना है, इनसेंसिटिव हो जाएगा। लेकिन इन विट्रो म्यूटाजेनेसिस ये एक कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है, मल्टीपल साइट्स पर करना है, इसमें आपको बहुत चैलेंज रहेगा। इस वजह से नेचुरल सिलेक्शन कैसा है? ये आसान है। नेचुरल सिलेक्शन करना कैसा है? आसान है। आप मल्टीपल प्लेट्स लगा सकते हैं, मल्टीपल एंजाइम्स एक साथ यूज कर सकते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। तो दो प्रॉब्लम्स थी, दोनों प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर लिया। अब आगे बढ़ा जाए, दोनों प्रॉब्लम को क्या किया? सॉल्व कर लिया। नेचुरल सिलेक्शन से हम लोगों ने वायरस को सेलेक्ट कर लिया, ठीक है, और नॉन एसेंशियल रीजन को डिलीट करके स्पेस क्रिएट कर लिया कि 18 केबी का डीएनए तो अब ये ले जा सकता है। अब ध्यान रखेंगे, bacteriophage lambda में जब हम लोग ये चेंज कर सकते हैं तो इस बेसिस पर दो तरह के वेक्टर्स डेवलप किए गए bacteriophage lambda से। कितने तरह के वेक्टर्स? दो तरह के। कौन से? एंड रिप्लेसमेंट। इंसर्शन और रिप्लेसमेंट वेक्टर्स क्या है उसको पहले सामान्य हिंदी में समझ लो, क्योंकि अंग्रेजी वाला तुम्हें समझ में नहीं आएगा जब तक हिंदी वाला समझोगे नहीं। बताओ मनोज, तुम बताओ कैसे समझना चाहोगे, बताइए। मनोज तो यही बोलेंगे जैसा आपको सही लगे आप बताओ। रिप्लेसमेंट और इंसर्शन वेक्टर को सभी लोग ध्यान से समझिएगा और बहुत ही आसान है, इसी बेसिस पर वेक्टर हैं और आप कैसे इनको समझ रहे हैं, ठीक है। ये आपकी ओवरऑल जो अंडरस्टैंडिंग है रिप्लेसमेंट और इंसर्शन वेक्टर इसी पर बेस्ड हो। समझ में आ रहा है? ठीक है, चलिए यहां पर ध्यान दीजिए, ये है bacteriophage lambda का डीएनए, ये है जीनोम। Bacteriophage lambda का क्या है? जीनोम है। इसमें हम लोगों ने एक सिंगल रिस्ट्रिक्शन साइट लगाया है। कितनी रिस्ट्रिक्शन साइट है? एक। कितनी रिस्ट्रिक्शन साइट? एक। समझ में आ रहा है? अब बताओ, ये मान लेते हैं फॉर एग्जांपल ये इको आर वन की रिस्ट्रिक्शन साइट है और एक ही रिस्ट्रिक्शन साइट है। जब हम लोग इको आर वन तो इस रिस्ट्रिक्शन साइट को डाइजेस्ट करेंगे, ठीक है, या इको आर वन से इस डीएनए को एक्सपोज करेंगे तो कितने फ्रेगमेंट होंगे?
ये फ्रेगमेंट हुआ और दूसरा फ्रेगमेंट यहां होगा, नहीं होगा, दो टुकड़े हो गए ना, ये ध्यान रखेंगे। अब इन जब इको आर वन से कट किया है तो यहां स्टेगर्ड एंड दोनों के एंड पर स्टेगर्ड एंड होंगे, ठीक है। हम लोगों का जो डिजायर्ड डीएनए है, फॉरेन डीएनए है, उसका एक एंड यहां जोड़ा और दूसरा एंड यहां जोड़ा। क्या किया, इंसर्ट हो गया। समझ में आ रहा है? तो बैक्टीरियोफाज के जीनोम में एक रिस्ट्रिक्शन साइट लगाएंगे। कितनी रिस्ट्रिक्शन साइट? एक। जब कट होगा तो कितने फ्रेगमेंट, और उन्हीं दोनों एंड फ्रेगमेंट्स के एंड पर डिजायर्ड डीएनए को जोड़ देंगे, इसको बोलेंगे इंसर्शन वेक्टर्स, इंसर्ट कर दिया। समझ में आ रहा है? किसको ये बात समझ में नहीं आई? कोई ना कोई तो ऐसा होगा। चलिए कोई बात नहीं, सभी को समझ में आ गया। दूसरा केस लेके आते हैं। ये देखिए दूसरा केस है, ये है वायरस का जीनोम और इस पर हम लोगों ने लगाए हुए हैं दो रिस्ट्रिक्शन साइट। कितने restriction site? For example restriction site Eco R one के लिए है। किसके लिए है बताओ? जब इको आर वन से इसे हम लोग डाइजेस्ट करेंगे तो कितने फ्रेगमेंट मिलेंगे? तीन। एक ये मिलेगा, ये दूसरा मिलेगा और ये तीसरा। समझ में आ रहा है? ये वाला फ्रेगमेंट हटाया, बीच वाला हटा दिया ना। तीसरा जो इंटरनल फ्रेगमेंट था वो क्या किया, हटा दिया और उसकी जगह पर डिजायर्ड डीएनए को लगा दिया। तो एक पोर्शन हटाया, उसकी जगह पर फॉरेन डीएनए को लाइगेट कर दिया। तो ये कैसा हो गया? रिप्लेसमेंट, एक पोर्शन को रिप्लेस कर दिया। अब समझ में आया? इन्हीं को कहते हैं रिप्लेसमेंट। तो यदि आपको बनाना है रिप्लेसमेंट वेक्टर तो क्या करना होगा? दो रिस्ट्रिक्शन साइट लगाएंगे। और यदि बनाना होगा इंसर्शन वेक्टर तो कितनी रिस्ट्रिक्शन साइट? ध्यान रखोगे, यही अंग्रेजी में लिखा हुआ है पूरी कहानी, चाहे यहां देख लो चाहे किताबों में जाकर के देख लो, ये समझ में आ रहा है, ठीक है। रिप्लेसमेंट वेक्टर में यदि हम लोग दो रिस्ट्रिक्शन साइट लगाएंगे तो इसका ध्यान रखना पड़ेगा नॉन इसेंशियल रीजन्स के जंक्शन पर लगाएं, जिससे रिमूव होने वाला जो रीजन हो वो कैसा हो, नहीं तो कहीं और लगा दिया, इसेंशियल वाला लेके चला गया। ये ध्यान रखोगे, ये समझ में आ रहा है। तो कितने तरह के वेक्टर्स डेवलप किए, कौन कौन से बताओ, तो आगे बढ़े, नहीं तो इनको थोड़ा और पढ़े, बताइए यदि आप समझ गए हो तो। दो तीन लोगों को छोड़ करके कुछ लोग बिल्कुल शांत हो गए कि ऐसे कैसे बढ़ सकते हो आप, पूरा भी पढ़ा नहीं है।
हम्म हम्म हटा दिया पहले ही। जब इंसर्शन वेक्टर को डेवलप करेंगे तो नॉन इसेंशियल रीजन को पहले क्या करेंगे, हटा लेंगे। और जब नॉन इसेंशियल रीजन को हम लोग हटा रहे होंगे तो पोर्शन हटा करके और फिर बचे हुए पोर्शन को क्या करेंगे, लाइगेट करेंगे। जब लाइगेट करेंगे वहीं पर हम लोग लगा लेंगे लिंकर। लिंकर और एडॉप्टर हम लोग पढ़ चुके हैं ना, तो उससे क्या क्रिएट हो जाएगा, रिस्ट्रिक्शन साइट। इस तरह से जो रिप्लेसमेंट वेक्टर हैं उनमें हम लोग यदि रिस्ट्रिक्शन साइट को नॉन एसेंशियल रीजन के जंक्शंस पर प्लेस कर लें तो जब हम रिकॉम्बिनेंट बनाएंगे उसी समय उसे रिप्लेस कर लेंगे। जबकि इंसर्शन वेक्टर में पहले नॉन एसेंशियल रीजन को क्या करेंगे, हटा देंगे। जरा यहां पर देखिए कितने केबी का है <clears throat> ये, कौन सा रीजन, क्लीव करके लाइगेट कर लिया, क्लीव करके लाइगेट कर लिया, समझ में आ रहा है। 35 टू 40 केबी, आगे पीछे जो भी रिमूव कर दिया। ये सिंगल रिस्ट्रिक्शन साइट है, क्या है, यहां पर कट करेंगे, यहीं पर इंसर्ट कर देंगे, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर मैं दोबारा दे रहा हूं, यदि इंसर्शन वेक्टर बनाना है तो पहले ही नॉन इसेंशियल रीजन को हटा देना है, समझ में आ रहा है। बाकी बचे हुए पोर्शन को लाइगेट कर लेना है और एक सिंगल रिस्ट्रिक्शन साइट प्लेस करना है। किसको प्लेस करना है, अब इसे कट करेंगे और डीएनए को इंसर्ट कर लेंगे। रिप्लेसमेंट वेक्टर में पहले से हटाने की जरूरत नहीं है, बस हमें क्या करना है, नॉन इसेंशियल रीजन पर रिस्ट्रिक्शन साइट्स उसके एंड पर प्लेस कर लेनी। तो जब रिकॉम्बिनेंट बनाएंगे उस समय इनको अलग कर लेंगे, इसको रिप्लेस कर देंगे। समझ में आ रहा है? In case of insertion vector a large segment of the non essential region is, ठीक है, इज रिमूव। क्या करेंगे, रिमूव कर देंगे, and the two arm ligated together, ठीक है। They possesses at least one unique restriction site. जिस पॉइंट पर मैं बार बार फोकस कर रहा हूं उस पर ध्यान भी रखना है। यदि इंसर्शन वेक्टर बनाना है तो एक सिंगल रिस्ट्रिक्शन साइट को ही प्लेस करना है, क्योंकि दो प्लेस कर दिया तो इंटरवीनिंग जो रीजन होगा वो रिमूव हो जाएगा, ठीक है। Restriction site in which a new DNA can be inserted. The size of the DNA fragment that uh, an uh, individual vector can carry depends on the extent to which a non-essential region has been deleted. कितना बड़ा, ठीक है, डीएनए सेगमेंट इस तरह के वेक्टर्स कैरी कर सकते हैं वो डिपेंड करता है कि डिलीशन के समय आपने कितना पोर्शन डिलीट किया है। नॉन एसेंशियल रीजन को जब आप डिलीट कर रहे हैं तो हम लोग कितना डिलीट कर सकते हैं, कितना कर सकते हैं, 15 केबी के राउंड कर सकते हैं ना। यदि 15 केबी से ज्यादा करेंगे तो प्रॉब्लम ये आ जाएगी कि फिर उसके जो इसेंशियल रीजन है वो रिमूव हो जाएंगे। इतना हम लोग डिलीट कर सकते हैं। तो यहां पर जो इस, ये क्वेश्चन है कितना डीएनए ले जा सकता है वो डिपेंड करता है कि आप कितना पोर्शन डिलीट कर रहे हैं, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे।
तो इंसर्शन वेक्टर में नॉन इसेंशियल रीजन्स को हटाया, इसेंशियल रीजन को जोड़ा और एक सिंगल रिस्ट्रिक्शन साइट प्लेस किया। यदि हमें किसी डीएनए को इंसर्ट करना है तो उसी रिस्ट्रिक्शन साइट पर कट किया और दोनों एंड पर हम लोगों ने डीएनए को इंसर्ट कर लिया। इस तरह के वेक्टर्स को क्या कहते हैं? इंसर्शन वेक्टर्स कहते हैं। ठीक है, दो तरह के इंसर्शन वेक्टर्स हैं, लेमडा जीटी टेन और second is lambda ZAP second, Z A P second. ठीक है, समझ में आ रहा है? मॉलिक्यूलर बायोलॉजी या फिर recombinant dna technology में यदि जेड आता है तो मोस्ट ऑफ केसेस में ध्यान रखना है ये बीटा गैलेक्टोसाइडेज का जीन होगा। किसका होगा? बीटा गैलेक्टोसाइडेज का होगा, ये ध्यान रखेंगे। एक जनरल आइडिया आपको आ जाएगा। इसका मतलब इसमें कहीं ना कहीं बीटा गैलेक्टोसाइडेज जीन भी प्लेस कर लेंगे, और बीटा गैलेक्टोसाइडेज को प्लेस करने का एम होता है कि सिलेक्शन आसान हो सके, सिलेक्शन आसान हो सके। ठीक है, तो इंसर्शन वेक्टर कितने तरह के हैं? दो तरह के हैं। कितने तरह के? दो तरह के। कौन कौन से? लेमडा जीटी टेन और लेमडा जैप सेकेंड। ध्यान रखोगे दोनों इंसर्शन वेक्टर हैं, दोनों की कैरिंग कैपेसिटी अलग है, ठीक ठीक है, और दोनों में कुछ डिफरेंस भी है। ये लगभग ले जा सकता है आठ केबी का न्यू डीएनए, समझ में आ रहा है। और इको आर वन साइट, इसमें एक रिस्ट्रिक्शन साइट होगी, वो कौन सी होगी? इको आर वन। और ये रिस्ट्रिक्शन साइट प्रेजेंट है सी वन जीन में, और सी वन जीन किसके लिए रिस्पॉन्सिबल था बताइए? लाइसोजेनी के लिए। जरा ध्यान दीजिएगा, यहां पर यह है सी वन जीन, कौन सा जीन है? सी वन जीन रिस्पॉन्सिबल है लाइसोजेनी के लिए। किसके लिए? इसी सी वन जीन में प्लेस कर दिया है इको आर वन साइट। किसको प्लेस कर दिया? और यदि इको आर वन से आप ट्रीट करोगे तो सी वन जीन क्या होगा? ब्रेक हो जाएगा। जब डीएनए इंसर्ट होगा तो सी वन जीन ब्रेक हो चुका होगा। इसका मतलब जो recombinant dna बनेंगे, कौन से डीएनए बनेंगे? recombinant dna होगा, उस डीएनए में सी वन जीन इंटरप्ट हो चुका है और कभी भी वायरस लाइसोजेनी में नहीं जाएगा। और यदि वायरस लाइसोजेनी में जा रहा है, इसका मतलब वायरस का जो जीनोम है वो रिकॉम्बिनेंट नहीं है, उसमें डिजायर्ड डीएनए इंसर्ट नहीं हुआ है। अर्थात जो सिलेक्शन है लेमडा जीटी वेक्टर का, वो लाइसोजेनी और लिटिक पर डिसाइड हो जाएगा। यदि लाइसोजेनी साइकिल आ रही है, इसका मतलब recombinant dna नहीं है, यदि लिटिक है इसका मतलब रिकॉम्बिनेंट है। Insertional inactivation of this gene means that recombinant are distinguished as a clear rather than turbid plaque. Clear plaque बनेंगे क्योंकि सारे वायरस किसमें जाएंगे? लाइटिक ग्रोथ में, क्योंकि लाइसोजीन, लाइसोजेनिक जो जीन है वो इंटरप्ट हो चुका है।
शायद आप समझ पा रहे होंगे <clears throat> कितने केबी का है। इसको मैं दोबारा बोल रहा हूं, लैम्डा जीटी टेन वेक्टर में हम लोगों ने सिलेक्शन के लिए कि रिकॉम्बिनेंट सिलेक्शन कैसे हो, रिकॉम्बिनेंट सिलेक्शन के लिए सी वन जीन को रिमूव नहीं किया। जब नॉन इसेंशियल पोर्शन रिमूव कर रहे थे तो किसको रिमूव नहीं किया, सी वन को, बल्कि सी वन में हम लोगों ने प्लेस कर दिया एक रिस्ट्रिक्शन साइट को, इको आर वन को, इस एम के साथ कि जब इको आर वन से डाइजेस्ट करेंगे तो सी वन जीन ब्रेक हो जाएगा, और ब्रेक होगा तो उसी के बीचों बीच में इंसर्ट हो जाएगा ना जो हमारा टारगेट डीएनए, तो सी वन जीन का फंक्शन खत्म हो जाएगा और वायरस किसमें नहीं जाएगा, लाइसोजेनी में। लाइसोजेनी में वैसे नहीं जाना चाहिए, समझ में आ रहा है। लेकिन यहां से हमारा सिलेक्शन कैसा होगा, आसान हो जाएगा। तो यहां पर देखिए जो लैम्डा जैप सेकेंड है और लैम्डा जीटी टेन वेक्टर है, इसमें डिफरेंस क्या है? तो डिफरेंस एक तो ये है कि सिलेक्शन को लेकर के जो जीटी टेन हमारे पास वेक्टर है, इसका सिलेक्शन हम सी वन जीन के बेस पर करेंगे, क्लियर प्लाक बनेंगे या नहीं बनेंगे इस पर हो जाएगा। और यहां पर क्लियर प्लाक पर नहीं, यहां लैक जेड जीन पर बेस्ड होगा। किस पर बेस्ड होगा, समझ में आ रहा है या यस सर करते ही चले जा रहे हो? कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बारह बजे के बाद केवल यस सर बोलते हैं और जल्दी जल्दी बोला करते हैं। मैं कुछ बोल रहा हूं तब भी बीच में यस सर निकल जाता है। जैसे मैं मैं अपनी स्पीड बढ़ा दूं पढ़ाने की और जल्दी फ्री हो जाएं, बाद में बोलते हैं बगल वाले से, देखा आज जल्दी छुट्टी करा दी। तो ये जो जी बोलने वाले हैं वो संभल के बोले और इस उद्देश्य के साथ बोले कि समझ में आया हो तो बोले, ना आया हो तो नो बोल दें। चलो यहां से ये समझ में आ रहा है कितना डीएनए ले जा सकते हैं और सिलेक्शन किस पर बेस्ड है, सी वन जीन के इंटरप्शन पर। सी वन जीन का इंटरप्शन होगा या नहीं होगा डिसाइड होगा लाइसोजेनी होगी या नहीं होगी। दूसरी तरफ आते हैं, ये कुछ ज्यादा बड़ा डीएनए ही कैरी कर सकता है। कितना डीएनए कैरी कर सकता है बताइए? टेन के बी डीएनए कैरी कर सकता है, ठीक है। Which inserted into any of the six restriction sites, ठीक है। यहां पर सिक्स रिस्ट्रिक्शन साइट्स हैं अलग अलग एंजाइम के लिए, और वो सारी रिस्ट्रिक्शन साइट किसमें है, और ये पॉलीलिंकर प्रेजेंट है जेड जीन में। देखिए यहां स्ट्रेटजी में बदलाव किया हम लोगों ने, एक पॉलीलिंकर बनाया, क्या बनाया, और जेड जीन में उसे प्लेस करके यहां प्लेस कर दिया, ठीक है। तो सिलेक्शन किस पर बेस्ड हो जाएगा, लैक जेड पर। सिलेक्शन में आगे मैं पढ़ाऊंगा, लैक जेड का मतलब आप समझ रहे हैं बीटा गैलेक्टोसाइडेज एक्टिविटी होगी या नहीं होगी, उस पर बेस्ड हो जाएगा। यदि डीएनए इंसर्ट होगा तो पॉलीलिंकर है किसमें, जेड जीन में, तो जेड जीन में ही कट लगेगा और वहीं पर डीएनए इंसर्ट होगा। तो यदि recombinant dna बनेगा तो जेड जीन इंटरप्ट हो जाएगा, वो ब्रेक हो जाएगा और इनएक्टिवेट हो जाएगा। इंसर्शन, ठीक है, inactivates the Z gene and recombinant give clear rather than blue plaque on the X galactose agar. X मतलब कोई भी शुगर।
समझ में आ रहा है? जो बीटा गैलेक्टोज से गैलेक्टोज बेस्ड सिलेक्शन है उसके बारे में बताएंगे। बाकी कहानी आप लैक ओपेरॉन में पढ़ चुके हैं बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम को। बस यहां पर आपको क्लियर कलर के बारे में थोड़ा बताना है और प्लाक फॉर्मेशन आप पढ़ ही चुके हैं। नॉन इसेंशियल रीजन जब हटाएंगे तो लाइसोजेनिक जीन हटा देंगे, तो वायरस जाएगा किसमें? लाइटिक में। लाइटिक में जाएगा तो क्या बनेंगे? प्लाक बनेंगे। ठीक है, ये दोनों में ध्यान रखेंगे। तो लेमडा जी टी टेन आठ केबी का डीएनए ले जा सकता है, लेमडा जैप सेकेंड टेन केबी का। ये सिलेक्शन सी वन जीन बेस्ड है और ये selection lac Z gene based है। कोई समस्या बताइए, कौन से वेक्टर्स पढ़ रहे हैं? इंसर्शन वेक्टर बताइए। कुछ लोग क्लास का नाम ही बता देते हैं, इसी में कुछ पढ़ रहे हो। कौन से वेक्टर पढ़ रहे हैं? इंसर्शन वेक्टर को ध्यान रखना है, ये सामने लिखा है, इंसर्शन वेक्टर पढ़ रहे हैं। कौन कौन से एग्जाम्पल पढ़ लिए हैं? आप क्वेश्चंस लगाएंगे तो इनके एग्जाम्पल दिए गए हैं, समझ में आ रहा है? ठीक है। और अभी कुछ यूनिवर्सिटीज में और आपकी यूनिवर्सिटी में भी अभी जब कोरोना के, ठीक है, वजह से जो एग्जाम्स नहीं हो पाए थे, उसमें कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप एकेडमिक एग्जाम लिए गए, ठीक है ना। जो एकेडमिक में स्टूडेंट थे, सेमेस्टर के एग्जाम नहीं हुए, सेकेंड थर्ड या फर्स्ट सेमेस्टर के एग्जाम नहीं हुए, उनके एग्जाम कंडक्ट किए गए और थ्योरेटिकली, ठीक है, एग्जाम नहीं लिए गए बल्कि ऑब्जेक्टिव टाइप्स क्या पूछे गए, पेपर पूछे गए। तो अभी आपकी यूनिवर्सिटी में कुछ एग्जाम हुए, ठीक है, उसमें यह क्वेश्चन पूछा गया कि इनमें से कौन सा lambda bacteriophage lambda based insertion vector है, उसमें ये उदाहरण दिए थे। समझ में आ रहा है? तो ये दो याद रखोगे ना नाम, ये कौन से हैं, ठीक है। पहले नाम ध्यान रखना इंसर्शन के दो एग्जाम्पल हैं, फिर इन दोनों का डिफरेंस याद रखना है। आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए। चलिए अब हम लोग बात करते हैं रिप्लेसमेंट वेक्टर। रिप्लेसमेंट वेक्टर की कहानी और आसान है। कितने रिस्ट्रिक्शन साइट बताइए? दो। किसी भी एंजाइम की दो, मल्टीपल रिस्ट्रिक्शन साइट लगा सकते हैं, लेकिन किसी भी एंजाइम की दो रिस्ट्रिक्शन साइट हम लोग यूज कर सकते हैं, ये ध्यान रखोगे। दो रिस्ट्रिक्शन साइट यूज करेंगे और बेसिकली जो नॉन इसेंशियल रीजन है उनके जंक्शन पर प्लेस कर देंगे। तो जब कट करेंगे तो नॉन इसेंशियल पोर्शन का जो फ्रेगमेंट है वो अलग हो जाएगा और वहीं पर हम लोग अपने टारगेट डीएनए को इंसर्ट कर देंगे, ठीक है। A lambda replacement vector has two recognition site for the restriction endonuclease that flank non-essential region called stuffer fragment. जो ये नॉन एसेंशियल रीजन है जो निकल जाएगा, जिसको निकाल करके हम लोग अपने डिजायर्ड डीएनए को लगाएंगे, उस निकलने वाले डीएनए को क्या बोलेंगे?
जैसा हम लोग एम आई आर एन और एस I R N A में देख रहे थे, एक सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए रीजन क्या होगा, निकल जाएगा, और उस रिमूव्ड डीएनए सेगमेंट को हम लोग क्या नाम देंगे बताइए, और आरएनए सेगमेंट को क्या नाम दे रहे थे बताइए, पैसेंजर स्ट्रैंड। क्या नाम दे रहे थे? पैसेंजर स्ट्रैंड। ये ध्यान रखेंगे। तो यहां पर क्या नाम दे रहे हैं बताइए? This non essential DNA segment is replaced by the foreign DNA. जो नॉन एसेंशियल डीएनए सेगमेंट है उसको रिप्लेस कर दिया जाएगा फॉरेन डीएनए से। ठीक है, सभी स्टूडेंट थोड़ा यहां पर ध्यान देंगे। ये लैम्डा वायरस है का जीनोम है। लैम्डा वायरस का क्या है? कोई ऐसा है कि हम कैसे मान ले, दो लाइनें खींच के खड़े हो जाते हो तो ये जीनोम हम कैसे मान ले? कोई ऐसा तो नहीं है। माना कि ये लैम्डा वायरस का क्या है, जीनोम है। और आप झूठ नहीं बोल सकते मुझसे, क्यों? क्योंकि हाई स्कूल इंटर में खूब मान के आए हैं, माना कि वहां मानते रहे हैं तो यहां मान लीजिए, और यदि वहां आपने विरोध किया हो तो बताइए। चलिए सभी लोग ध्यान दो, ये रीजन है नॉन इसेंशियल। कैसा रीजन है? नॉन इसेंशियल। ये नॉन इसेंशियल रीजन है, ध्यान दीजिएगा। यहां पर एक रिस्ट्रिक्शन साइट लगा दिया और एक रिस्ट्रिक्शन साइट यहां पर हम लोगों ने प्लेस किया। नॉन इसेंशियल रीजन के जंक्शन पर क्या किया, रिस्ट्रिक्शन साइट को प्लेस कर दिया किसी एंजाइम के लिए। ठीक है, जब हम लोग कट करेंगे तो ये पोर्शन क्या होगा, रिमूव हो जाएगा। ये पोर्शन रिमूव हो जाएगा, ये ध्यान रखोगे। जब ये पोर्शन रिमूव हो जाएगा, ठीक है, तो और रिमूव होने के बाद इन्हीं एंड्स पर हम लोग अपने डिजायर्ड डीएनए को ऐड कर देंगे। ठीक है, तो मैं यहां पर आप इसको कंसीडर कर लें, रिमूव करने के बाद हम लोगों ने अपने डीएनए को यहां पर इंसर्ट कर। इस तरह के वेक्टर्स को क्या कहते हैं, रिप्लेसमेंट। बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है, दो रिस्ट्रिक्शन साइट्स होंगी, ठीक है, और ये दोनों रिस्ट्रिक्शन साइट जंक्शन पर होंगी नॉन एसेंशियल रीजंस। ठीक है, this non essential non essential DNA segment is replaced by the foreign DNA. Replacement vector are generally designed carry large piece of DNA than insertional vectors. एक सिंपल पॉइंट आपको ध्यान रखना है, जो इंसर्शन वेक्टर्स होते हैं उनसे रिप्लेसमेंट वेक्टर्स की फॉरेन डीएनए कैरिंग कैपेसिटी ज्यादा होती है। इनको रिप्लेसमेंट वेक्टर में हम लोग काफी बड़ा सेगमेंट हटा करके उस जगह पर डिजायर्ड डीएनए को क्या कर रहे हैं, प्लेस कर रहे हैं। समझ में आ रहा है, डिजायर्ड डीएनए को क्या कर रहे हैं, प्लेस कर रहे हैं। ये ध्यान रखोगे। इस वजह से आपसे कभी ये क्वेश्चन पूछा जाए, इंसर्शनल Lambda Vectors ज्यादा डीएनए कैरी कर सकते हैं या रिप्लेसमेंट Lambda Vectors ज्यादा डीएनए कैरी कर सकते हैं? रिप्लेसमेंट डीएनए ज्यादा, ठीक है, रिप्लेसमेंट वेक्टर ज्यादा डीएनए कैरी कर सकते हैं, ये ध्यान रखेंगे सभी लोग। ठीक है, आगे बढ़ा जाए, एग्जाम्पल कौन कौन से हैं, लैम्डा, ठीक है, D A S H second vectors.
तो ये सभी लोग ध्यान रखेंगे कौन सा वेक्टर हम लोग पढ़ने चल रहे हैं। यहां पर दो प्रॉब्लम और भी होगी, उनको हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। तो यहां पर हमारे पास एक एग्जांपल है लेमडा डी ए एस, ठीक है, एस एच सेकेंड, तो लेमडा डैश आप कह सकते हैं, ठीक है। दास मत बोलिएगा, हिंदी में कहने में अच्छा नहीं लगेगा, अंग्रेजी में थोड़ा बोलिएगा, ठीक है। तो इसमें भी थोड़ा सा बोलने के तरीके में बदल बदलाव कर लीजिएगा। कुछ लोग मुझे पता है क्या बोलेंगे, लेकिन फिर भी मैं आपको बोल रहा हूं, आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। कितना डीएनए कैरी कर सकते हैं, जबकि अभी लेमडा जैप में आप 10 केबी डीएनए लगा चुके हैं, लेकिन आप इसकी कैरिंग कैपेसिटी देखेंगे 20 केबी के ऊपर जा रहा है, ठीक है। तो 9 से 20 केबी डीएनए क्या कर सकते हैं, कैरी कर सकते हैं, ठीक है। Recombinant selection with lambda dash can be on the basis of lambda genome size और can utilize S P I phenotype. इसका जो सिलेक्शन है वो जीनोम साइज और एसपीआई फिनोटाइप पर डिपेंड करता है। अब ये क्या है आपके लिए, दोनों नए हैं कि लेमडा जीनोम साइज क्या होगा और एसपीआई फिनोटाइप क्या होगा। यहां समस्या है या नहीं बताओ? अरे उसी समस्या की वजह से तो आप यहां आए। यदि पढ़ने में कोई समस्या ना होती तो क्या आप यहां आते, बताइए मनोज? तो इसका सिलेक्शन किस पर बेस्ड है? जो रिप्लेसमेंट वेक्टर्स हैं इनका सिलेक्शन दो कैरेक्टर्स पर बेस्ड है, ठीक है। लेमडा के दो कैरेक्टर्स पर बेस्ड है, एक तो उसके साइज पर बेस्ड है, किस पर बेस्ड है, और दूसरा एसपीआई फिनोटाइप पर बेस्ड है, एसपीआई फिनोटाइप पर बेस्ड है, ठीक है। क्वेश्चन ये उठता है कि जो फिनोटाइप है उसका हम सिलेक्शन कैसे करें, कि स्टूडेंट इनको कैसे पहचाने कि साइज और फिनोटाइप के बेसिस पर हम रिकॉम्बिनेंट को पहचान पाएंगे या नहीं पहचान पाएंगे, ये क्वेश्चन है। तो पहले मैं आपको एक उदाहरण दे रहा हूं और उससे फिर आप समझ जाएंगे कि सिलेक्शन किस पर बेस्ड है। पहले मैं इसकी कहानी की बात करता हूं, साइज फिर भी थोड़ा समझ में आ रहा होगा कि लेंथ की बात होगी, छोटा होगा या बड़ा होगा, ये क्या है।
समझ में आ रहा है? हमारे गांव में, मुझे कहना नहीं चाहिए, एक लोग थे, उनका नाम कुछ और था, रवैया भी कुछ और था, लेकिन धीरे धीरे उस नाम मॉडिफाई होते होते वो साईं हो गया। क्या हो गया? साईं। और हमारे देश में तो साईं बाबा के बहुत सारे मंदिर हैं, लोग पूजा करते हैं। तो देखिए, एक व्यक्ति जिसका काम और नाम दोनों ठीक नहीं थे, वो धीरे धीरे मॉडिफाई करके क्या हो गया? साईं हो गया। और जब लोग उसे साईं बोलने लगे, उसने भी टीका लगा लिया। लेकिन वो टीका यहां लगाया था, लेकिन इस ब्रेन, इस पीछे, समझ रहे, फ्रंट बोन के पीछे जो सोच और समझ थी वो कहीं और थी। बात समझ रहे हैं? उस रवैये के कई लोग हैं यहां पर, लेकिन मैं जानता हूं। चलिए, उसी तरह से ये एसपीआई सिलेक्शन की हम लोग बात कर रहे हैं। एसपीआई सिलेक्शन क्या है, एक उदाहरण दे रहा हूं और आप ईमानदारी से व्यवहारिक सोच के साथ आंसर देना है, अपनी सोच के साथ आंसर नहीं देना है, ठीक है। जैसे एक चोरों का ग्रुप एक घर में चोरी कर रहा है, तब तक दूसरा चोरों का ग्रुप आ गया चोरी करने। एक चोरी कर रहा है और दूसरा ग्रुप आ गया, उसको पता नहीं था कि हमारे कुछ दूसरे साथी लोग इसमें हैं, वो आ गया। अब क्या होगा, उन दोनों के बीच में फाइट होगी। बताओ, क्या आप ऐसा सोचते हैं कि कोई स्पेशल केस ना हो तो क्या उन दोनों के बीच में फाइट होगी? बताइए, नहीं होगी। वो तो भाई भाई वो कहेंगे ठीक है यार, मुझे पता नहीं था तुम यहां हो, वो दूसरे में चले जाएंगे सर्च करते हुए, नहीं चले जाएंगे। समझ में आ रहा है? ठीक है। bacteriophage lambda की कहानी भी यही है। जब एक बैक्टीरियोफाज या इससे रिलेटेड फाज किसी बैक्टीरिया में प्रेजेंट होते हैं, मैं उम्मीद कर रहा हूं कि जो मैं पढ़ा रहा हूं आप लोग उस पर ध्यान दे रहे होंगे और उन चोरों के ग्रुप से आप बाहर निकल चुके होंगे, उस सोच से आप बाहर हैं। एक बैक्टीरियोफाज ऑलरेडी यदि किसी बैक्टीरियल जीनोम में प्रेजेंट है, बैक्टीरियल जीनोम में प्रेजेंट है, तो दूसरा बैक्टीरियोफाज इसे इन्फेक्ट नहीं करता है, इस सेल में इंटर नहीं करता है। जब हम लोग बैक्टीरियोफाज पढ़ते हैं, बैक्टीरियल या वायरल साइकिल की स्टडी करते हैं, तो सुपर इम्यूनिटी के बारे में पढ़ाते हैं कि जब एक फाज, प्रोफाज कह सकते हैं, एक बैक्टीरियोफाज किसी बैक्टीरिया के जीनोम में इंसर्टेड है तो दूसरा फाज उसमें नहीं आता है। जब वो ऑलरेडी वहां सो रहा है तो क्यों डिस्टर्ब करने आए? समझ में आ रहा है? ये पॉइंट समझ में आ रहा है? ठीक है, ये सभी लोग समझ पा रहे हैं। तो ये बैक्टीरियोफाज क्या करेगा कि नहीं जाएगा नेचुरली। एक वायरस, एक बैक्टीरियोफाज जब किसी बैक्टीरिया में प्रेजेंट है तो दूसरा बैक्टीरियोफाज इसमें इंटर नहीं करता है। समझ में आ रहा है? ठीक है। अब यहां पर ध्यान दीजिए, जब हम लोग रिप्लेसमेंट वेक्टर्स बनाते हैं तो काफी बड़ा सेगमेंट बैक्टीरियोफाज क्या क्या करते हैं?
निकाल देते हैं। जब हम लोग इस सेगमेंट को निकाल देते हैं तो वायरस की जो ये कैपेबिलिटी है, ये जो उसका सिलेक्शन है कि हम इंफेक्शन करेंगे, इन्फेक्ट करेंगे या नहीं करेंगे, इस बेसिस पर वो लॉस हो जाता है। समझ में आ रहा है? जब हम लोग क्या बनाएंगे, रिप्लेसमेंट वेक्टर, अर्थात रिप्लेसमेंट वेक्टर बना दिया, एक आर डीएनए क्रिएट कर लिया bacteriophage lambda के साथ, तो उसके पास ये प्रॉपर्टी नहीं होती, ये प्रॉपर्टी लॉस हो चुकी होती है। और ये रिप्लेसमेंट वेक्टर अर्थात इस रिकॉम्बिनेंट जो bacteriophage डीएनए है, जो बैक्टीरियोफाज है, अब वो इस सेल को इन्फेक्ट करेगा, चाहे वो पहले से इन्फेक्टेड क्यों ना हो bacteriophage lambda से या रिलेटेड फाज। समझ में आ रहा है? इस बेसिस पर हम लोग क्या कर लेते हैं, सिलेक्शन कर लेते हैं। इस बेसिस पर क्या कर लेंगे, सिलेक्शन कर लेंगे। ठीक है, इसको एस पी आई प्लस और S P I minus natural में चलता है, और जब यहां पर हम लोगों ने नॉन एसेंशियल रीजन को डिलीट किया तो इस पर कहानी खत्म हो चुकी है। अब ये इन्फेक्ट करेगा, इस पर सिलेक्शन क्या करेंगे, कर लेंगे। समझ में आ रहा है? सिंपल है। एक ऐसे बैक्टीरिया जो ऑलरेडी वायरस से इंफेक्टेड है उसमें भी अपना आरडीएनए ऐड करेंगे, और जो नॉन इंफेक्टेड है उसमें भी ऐड करेंगे, पता चल जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी हम लोगों को पता है ना कि प्रोफाज कंडीशन में है या नहीं, ये समझ में आ रहा है। अब दूसरा देखो, जीनोम साइज की बात करते हैं, लेमडा जीनोम साइज पर आते हैं। पहला केस समझ में आया। देखिए हमारा टॉपिक वायरोलॉजी में जाकर के वायरसेस पढ़ाना नहीं, मैं आपको वेक्टर पढ़ा रहा हूं, बस उनसे रिलेटेड कॉन्सेप्ट क्या है मैं वो समझा रहा हूं। उम्मीद करता हूं कि आप लोग इन कम शब्दों में इन चीजों को समझें। अब आगे बढ़े, दूसरा कौन है, लेमडा जीनोम साइज। लेमडा का जीनोम कितना है बताइए, 49। कितना है, 49 केबी है, 49 केबी इसका जीनोम साइज है। अब सभी लोग थोड़ा यहां पर ध्यान से समझिएगा, यहां पर सभी लोग ध्यान से, बड़े ध्यान से समझिएगा। बड़ा ध्यान आप कहेंगे कहां से लाएं, इसी वजह से मैं कहता हूं ध्यान से समझिएगा। ठीक है, कुछ लोगों का साइज छोटा होता, कहते हैं सर ही छोटा है सर क्या करें, बड़ा ध्यान कहां से लाएं। ठीक है, बहुत सारे लोग तो होते हैं जिनका बॉडी तो नॉर्मल होता है, बॉडी कैसा होता है, नॉर्मल होता है, लेकिन बॉडी के कंपैरिजन में सिर छोटा होता है। इसमें उनकी कोई गलती नहीं है, गलती बहुत साल पहले हो चुकी है, उनकी कोई गलती नहीं है। ऐसी कंडीशन को माइक्रोकिफेली कहते हैं, सी से लिखते हैं, माइक्रोसिफेली पढ़ सकते हो। क्या कहते हैं, माइक्रोसिफेली। साइटोमेगालो वायरस का नाम सुना है, हर्पीज वायरस फैमिली का मेंबर है साइटोमेगालो वायरस। ठीक है, साइटोमेगालो वायरस एक टार्टेरोजेनिक वायरस है और जब ये इन्फेक्शन कॉज करता है तो यदि कोई एम्ब्रियो डेवलप हो रहा है, कोई एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट चल रहा है, ऐसी कंडीशन में जो डेवलपिंग फीटस है उसके सिर का साइज छोटा रह जाता है। समझ में आ रहा है? तो सिर का साइज कैसा रह जाएगा? छोटा। कौन सा वायरस? बैक्टीरियोफाज नहीं, साइटोमेगालो वायरस। हर जगह बैक्टीरियोफाज। भैया ये ई कोलाई का वायरस है और ई कोलाई बच्चे नहीं देते हैं। बहुत बड़े क्वेश्चन है, जूलॉजी से हैं, जूलॉजी से हैं, पूरा क्लासिफिकेशन पढ़ रखा है, वो भी पेरी, भी वो पेरी पढ़ रखा होगा ना, ये सब कहानी, इन सबको चीरते हुए यहां तक पहुंचे हैं ये। चलिए हम लोग अपने टॉपिक पर लौट के आते हैं। कोई माइक्रोबायोलॉजिस्ट है साइटोमेगालो वायरस के लिए कौन सी स्टेनिंग करते हैं? कोई माइक्रोबायोलॉजिस्ट यहां पर बैठा है साइटोमेगालो वायरस को, ठीक है, जब इसकी स्टेनिंग करते हैं, ऐसी जो साइटोमेगालो वायरस इन्फेक्टेड सेल्स हैं उनकी स्टेनिंग करते हैं, साइटोमेगालो, मिगेलो मतलब इनलार्ज हो जाना, साइटो मतलब सेल, सेल का इनलार्ज हो जाना। जब ये वायरस सेल को इन्फेक्ट करते हैं तो सेल का साइज बढ़ जाता है, इसी वजह से नाम दिया साइटोमेगालो। कौन सी स्टेनिंग करते हैं सेल की माइक्रोस्कोपी में चेक करने के? मेरे पास एक कमेंट आया है और कमेंट यहाँ किसी जो स्टूडेंट बैठा है उसके लिए आया है और करने वाला कोई बाहर से है, इसका मतलब वो उन्हें जानता है और उसने बाहर से बैठे बैठे कमेंट कर दिया, मैं बता नहीं रहा हूं। चलो कोई बात नहीं, सभी लोग ध्यान दो। उसके लिए जैंक स्टेनिंग करते हैं। क्या करते हैं? जैंक स्टेनिंग करते हैं, ठीक है। और जब जैंक स्टेनिंग से माइक्रोस्कोपी में देखते हैं तो जैसे उल्लू की आंखें हैं ना, उस तरह का सेल्स का अपीयरेंस दिखाई पड़ता है। उल्लू की आंखें देखी होंगी ना कभी ना कभी, उस तरह, इस तरह से हमें देखने लगते हैं जैसे ये लोग इंग्लैंड से आए हों। आप लोग इंग्लैंड से तो आए नहीं है, समझ में आ रहा है? इस वजह से सही व्यवहार रखा करें। चलिए अपने पॉइंट टॉपिक पर लौट के आते हैं। सभी लोग ध्यान दीजिए, कितने केबी का है? नाइन केबी, फोर्टी नाइन केबी का है, ठीक है। कितने केबी डीएनए और ऐड कर सकते हैं? तो इस कैप्सिड में 52 केबी का डीएनए हम लोग <clears throat> रख सकते हैं। अब यहां पर ध्यान दीजिएगा, एक पोर्शन हम लोगों ने डिलीट किया। कौन से पोर्शन को डिलीट किया? नॉन इसेंशियल। लगभग कितने केबी डिलीट कर दिया बताइए? कितने केबी बचा कितना बताइए? 34 केबी का डीएनए यहां बच रहा है। अब सभी लोग ध्यान से समझिएगा, यदि हम लोग 37 केबी से स्मॉल डीएनए लेके चलेंगे।
कितने से? 37 केबी से यदि डीएनए स्मॉल होगा तो वो डीएनए इस कैप्सिड में पैक नहीं होगा। यहां लिमिटेशन भी समझिए, ऐसा नहीं कि इतना बड़ा 49 केबी का डीएनए था और आधा काट के हटा दिया और बोले छोटा सा लगा देंगे, तो आपने कहा था जितना छोटा से छोटा वेक्टर हो उतना ही बढ़िया, तो इसका हम हाथ पैर सब काट के केवल डिजायर्ड डीएनए लगा देंगे तो छोटे से छोटा हो जाएगा। यहां प्रॉब्लम समझिए, हम लोग वायरस को एज ए वेक्टर डेवलप कर रहे हैं। किसको डेवलप कर रहे हैं? वायरस को। और अब वायरस के बारे में मैंने पहले इंट्रोडक्शन में आपसे कहा कि हम लोग वायरस को इस तरह से वेक्टर से वेक्टर में डेवलप कर रहे हैं कि ये नेचुरली अपने टारगेट सेल को इन्फेक्ट कर सके, हमें इंट्रोड्यूस ना करना पड़े, हमें तो केवल उन सेल्स के साथ इसे ऐड करना पड़े और नेचुरल इंफेक्शन का कॉज कर ले। तो यहां पर एक लिमिटेशन समझिए, जब हम वायरस से डीएनए को डिलीट करेंगे तो हमें इस चीज का भी ध्यान रखना है कि वायरस का डीएनए डिलीट करने के बाद एंड then उसके साथ डीएनए ऐड करने के साथ ही उसका मिनिमम साइज कितना होना चाहिए। यदि आपने जो आर डीएनए बनाया है उसका साइज इससे कम है तो ये डीएनए में पैक नहीं होगा और एक infective bacteriophage lambda particle assemble नहीं होगा, bacteriophage lambda पार्टिकल असेंबल नहीं होगा। तो रिप्लेसमेंट वेक्टर में समझिए, जब हम लोग रिप्लेसमेंट करेंगे, ठीक है, तो जो आइडियल रिप्लेसमेंट होगा उसमें नॉन इसेंशियल रीजन ही तो हटाएंगे। किसको हटाएंगे? नॉन इसेंशियल रीजन को क्या करेंगे? हटाएंगे। Then फिर इसके बाद हम लोग 9 केबी से लेकर के 23 केबी तक के डीएनए को ऐड करेंगे, ऐसे ही तो करेंगे ना, ठीक है। तो जो इस साइज से कम होंगे रिप्लेसमेंट वेक्टर वो कैसे होंगे? नॉन फंक्शनल, उनको निकाल के बाहर करेंगे। जो इस क्राइटेरिया में फिट होते होंगे वही रिप्लेसमेंट वेक्टर हमारे लिए कैसे होंगे? यूजफुल होंगे। समझ में आ रहा है? इस बेसिस पर सिलेक्शन कर सकते हैं, ये साइज के बेसिस पर है, ठीक है। तो मैक्सिमम लिमिट कितनी है और मिनिमम कितनी है, इन दो पॉइंट्स को आप लोग समझ पा रहे हैं, ठीक है। कोई समस्या इसमें बताइए मनोज, कोई समस्या? ठीक है। तो अभी हम लोग कौन सा वेक्टर पढ़ रहे थे? रिप्लेसमेंट, इंसर्शन वेक्टर हम लोग पढ़ चुके हैं, ठीक है। रिप्लेसमेंट वेक्टर में एग्जांपल कौन सा पड़ा हुआ है, ठीक है, जरा यहां पर देखिए, क्लोनिंग विथ रिप्लेसमेंट वेक्टर, ये कौन सा पोर्शन है? स्टफर, इसको हटाएंगे और इस जगह पर हम लोग अपना फॉरेन डीएनए यहां पर लगा देंगे, ठीक है, जिसको न्यू डीएनए से शो किया, यहां पर क्या किया, न्यू डीएनए लगा दिया। तो इतने पोर्शन को हटाया, दो रिस्ट्रिक्शन साइट थी, यहां पर कट किया, इस पोर्शन को हटाया और उस जगह पर न्यू डीएनए को क्या किया, इंसर्ट कर दिया। इस कॉन्सेप्ट को कहते हैं इस, या इस कॉन्सेप्ट के थ्रू जो भी वेक्टर्स डेवलप करेंगे उनको क्या बोलेंगे, रिप्लेसमेंट, ठीक है। उदाहरण कौन हमारे पास है?
ये हमारी रिस्ट्रिक्शन साइट है, रिस्ट्रिक्शन करेंगे और यहां पर डीएनए को क्या करेंगे, लाइगेट कर सकते हैं अप टू 23 केबी। 23 केबी के डीएनए तक के डीएनए को हम लोग यहां पर लगा सकते हैं। समझ में आ रहा है? तो ये दो तरह के कौन से वेक्टर्स थे, bacteriophage lambda base insertion and replacement. नहीं, इंसर्ट कर रहे हैं तो हम लोग 15 केबी अप टू लिखा है, 15 केबी 15 तक हम लोग क्या कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं नॉर्मली, लेकिन केयरफुली हम लोग और भी पोर्शंस को डिलीट कर सकते हैं। जब आप वेक्टर्स पढ़ रहे हैं तो आप एक जनरल कॉन्सेप्ट स्टडी कर रहे हैं कि कितना हम लगा सकते हैं, बात समझ रहे हैं। लेकिन जरूरी नहीं कि हम 15 ही हटाएं और जरूरी नहीं कि 15 तक ही हटाएं, हम और भी नॉन इसेंशियल पोर्शन को क्या कर सकते हैं, हटा सकते हैं। ठीक है, जब बैक्टीरियोफाज में आप लोग पढ़ रहे थे तो कई सारे एडिशनल जीन्स के बारे में भी आप लोगों ने पढ़ा हो। ठीक है, तो उनमें से भी हम कुछ जीन्स को क्या कर सकते हैं, टारगेट करके हटा सकते हैं। अब आगे बढ़ा जाए तो ये बैक्टीरियोफाज लेमडा बेस्ड वेक्टर्स हो गए। अब हम लोग आते हैं Cosmids पर। किस पर आते हैं? Cosmids. ठीक है, ये अलग कर देते हैं और ये ये मिड वाला नहीं है, ये प्लाज्मिड वाला है। समझ में आ रहा है? ठीक है, ये क्या लिखा है बताइए, क्या लिखा है, क्या लिखा है? प्लाज्मिड। यहां से हम लोग ये हटा लेते हैं, पीएलए हटा लिया, क्या बचा? और ये है कॉस, क्या है? कॉस। समझ में आ रहा है? ठीक है, कॉस से को ले लिया और प्लाज्मिड से मिड ले लिया और यस ले लिया, कॉमन क्या बना दिया? जो ये कॉस है <clears throat> ये मिलेगा bacteriophage lambda से, किससे मिलेगा? लेमडा से। कॉस किससे मिलेगा और प्लाज्मिड किससे मिलेगा? बैक्टीरिया से। समझ में आ रहा है? तो ऐसे वेक्टर्स जो bacteriophage lambda की कॉस साइट कॉस साइट को किसी प्लाज्मिड में इंसर्ट करके बनाए गए हों, उनको हम लोग नाम देते हैं, बताइए। इसका मतलब cosmids are basically plasmid containing cos site. ये अंग्रेजी में था, हिंदी में क्या होगा अब आप लोग बताओ।
इतना जोर बोलें कि मुझे सुनाई पड़े। मुझे पता है आप सुबह से खा के आए होंगे और बहुत लेट हो चुके हैं, आप अभी खाया नहीं है, फिर भी आप बताएं। ऐसे प्लाज्मिड्स जिनके पास क्या हो, या ऐसे दूसरे शब्दों में कि ऐसे plasmid vectors जिनके पास कॉस साइट्स हो, उन्हें हम लोग क्या कहते हैं? Cosmids कहते हैं, Cosmids कहते हैं। ये ध्यान रखोगे। इसका मतलब वायरस से हमने क्या लिया है बताइए? Cos sites. ये कॉस साइट्स क्या है उसके बारे में भी बताएंगे। और है बेसिकली क्या? प्लाज्मिड। तो एक plasmid vector में कॉस साइट को प्लेस करके क्या बना लेते हैं? कॉस्मिड बना लेते हैं। अब ध्यान रखोगे, बताओ ये क्या है? कॉस्मिड है, ठीक है। जब आप सेल बायोलॉजी पढ़ते हैं तो जुन फॉस मिक पढ़ते हैं ना, ये है क्या पहले ये बताओ। ठीक है, बहुत बढ़िया। ट्रांसक्रिप्शनल फैक्टर्स क्या है? ये वो वाला फॉस नहीं है, ये वो वाला फॉस नहीं है, इस चीज का ध्यान रखिएगा। समझ में आ रहा है? नहीं तो कई बार लोग यू लगाने के लिए यूपीटीयू वाला यू ले लेते हैं, तो यूपीटीयू क्या करेगा बेचारा जब वहां से यू चला जाएगा। चलो ये समझ में आ रहा है। कुछ विद्वान बैठे होंगे जिनको क्लिक कर गया हो गया जुन फॉस में, इस वजह से मैं क्लियर कर रहा हूं कि ये वाला फॉस नहीं है, ये ट्रांसक्रिप्शनल फैक्टर है, ठीक है। अब ये वाला कौन है, ये एफ कौन है, उस चीज को समझ लें। कल मैंने कुछ प्लाज्मिड्स के बारे में पढ़ाया, उसमें से कितने तरह के प्लाज्मिड्स बताए बताइए, कितने तरह के प्लाज्मिड्स बताए? नंबर ही बता दीजिए तब भी मैं खुश हो जाऊंगा। पांच तरह के। पहली जो क्लास बताई वो कौन सी थी बताइए? एफ प्लाज्मिड। ये वही वाला है, ये जो एफ है वो उसी एफ प्लाज्मिड का है। किसका है? उसी एफ प्लाज्मिड का है। समझ में आ रहा है? ऐसा नहीं कि अब वो एफ प्लाज्मिड का हमने एफ ले लिया तो ऑस्मिड बचा हो, वो बचा ही नहीं कुछ। वो एफ हम लोगों ने वहां से लिया है, इस चीज का ध्यान रखिएगा। समझ में आ रहा?
आगे बढ़ा जाए तो कॉस्मिड भी समझ गए आप लोग। केवल अंतर यह है जो cosmids होते हैं उनमें जो रेप्लिकेशन ओरिजिन साइड है वो कॉल इवन प्लाज्मिड से आता है। किससे आता है? कॉल इवन प्लाज्मिड से आता है। इसके बारे में आप पढ़ चुके हैं, ठीक है, pbr322 में पढ़ा चुका हूं। तो cosmids में जो रेप्लिकेशन ओरिजिन साइट है वो किससे है? कॉल इवन प्लाज्मिड से है। फॉस्मिड्स में केवल अंतर यह है, यहां जो रेप्लिकेशन ओरिजिन साइट है वो एफ प्लाज्मिड से है, कॉल इवन से नहीं है। ये बेसिक डिफरेंस है, समझ में आ रहा है। एक दो डिफरेंस और है माइनर माइनर, वो आगे बताएंगे जब फॉस्मिड पढ़ाएंगे, सारा यही पढ़ा देंगे तो इसको कैसे पढ़ाएंगे, पहले इसे पढ़ लेते हैं बाद में उसे डिस्कस करेंगे। लेकिन अब समझ गए होंगे करना क्या है, समझ में आ रहा है, ठीक है। तो ये हो जाएगा फॉस्मिड। यदि कोई ऐसा हो कि नहीं नहीं पहले अब यही पढ़ाओ हमको, तो फिर बताओ मैं अगली स्लाइड पर चलूं फिर उसे डिस्कस करूं, बताओ मनोज। कोई बात नहीं, चलो। तो ये समझ में आ रहा है, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन आपके लिए हमेशा रहेगा जिसको ध्यान रखना है। बहुत पढ़ने की जरूरत और बहुत पढ़ने वाले लोग बेहतर परफॉर्म नहीं कर पाते हैं, ठीक है। सबसे पहले कॉस्मिड को जस्टिफाई कर लोगे, आधा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, समझ में आ रहा है। ऐसे plasmid vectors जिनमें क्या पाए जाते हो, कॉसाइड्स, उनको क्या कहते हैं? Cosmids कहते हैं। कॉसाइड किसके हैं बताइए? वायरस के। किसके हैं? वायरस के। ध्यान रखोगे, ठीक है। एक फाइलम है एनिलिडा, जूलॉजी वाले पढ़ते होंगे, उनके जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनका करेक्टर क्या होता है? हम्म, बॉडी सेगमेंटेड होती है। तो प्लेटी हेलमिन्थीज वाले क्या बेरोजगार हो गए आजकल, वो सिमेट्रिकल हो गए, पूरे गोल हो गए, सिलेंड्रिकल शेप हो गए। भाई यदि बॉडी सेगमेंटेड है, बताओ, मैं बहुत बड़ा एक्सपर्ट तो हूं नहीं उस फील्ड का, लेकिन मैं पूछ रहा हूं, एंड पॉइंटेड होते हैं ना, एंड कैसे होते हैं? वुचेरिया बैंक्रॉफ्टी इसी फैमिली का है ना। स्कैरिस, स्कैरिस भी नहीं है, स्कैरिस भी नहीं है एनिलिडा का, एस्केहेलमिन्थीस का है। अच्छा, और अर्थवॉर्म, केचुआ, ठीक है। चलिए, तो समझ तो गए, केचुआ तो नाम सुना, केचुआ को क्या कहते हैं अंग्रेजी में? अर्थवॉर्म। और साइंस में? बहुत बढ़िया, ठीक है। अब बताओ उसके जो एंड होते हैं वो कैसे होते हैं? चपटे होते हैं या पॉइंटेड होते हैं? पॉइंटेड होते हैं। कैसे होते हैं? पॉइंटेड होते हैं। समझ में आ रहा है? हम लोगों के टीलोमियर्स पर क्या पाए जाते हैं बताओ? तो आप कहेंगे कि रिपीटेड पर्टिकुलर डीएनए सीक्वेंसेस पाए जाते हैं, यही तो बोलेंगे ना। समझ में आ रहा है? एक जैसे सीक्वेंसेस पाए जाते हैं, बार बार टेंडम रिपीट में होते हैं, तो हमारे टीलोमियर्स एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर अडॉप्ट कर लेता है, इसी वजह से उन्हें हम स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर और टीलोमियर के नाम से प्रेजेंट करते हैं, ऐसे तो बोलते हैं ना। तो हमारे क्रोमोसोम के एंड को क्या कहते हैं? टीलोमियर। क्या बोलते हैं? टीलोमियर। अरे भाई बोलो जोर से टीलोमियर, जितनी जोर से बोलोगे हमें सुनाई पड़ेगा, मैं आगे बढ़ूंगा, आप उतनी जल्दी फ्री हो जाओगे। क्या बोलते हैं? टीलोमियर। उसी तरह से बैक्टीरियोफाज ने भी अपने एंड पर, अब उसका सिर किस तरफ है, पैर किस तरफ है, मुझे पता नहीं उसके डीएनए में, ये आप लोग रिसर्च करके ढूंढिएगा। ये बैक्टीरियोफाज का जो लीनियर डीएनए है, इसके एंड पर मिलने वाले न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस को हम लोग कॉस साइट्स कहते हैं। क्या कहते हैं? समझ में आ रहा है? जैसे यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स के एंड पर टीलोमियर्स पाए जाते हैं, स्पेशलाइज्ड न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस पाए जाते हैं, उसी तरह से bacteriophage lambda के एंड पर क्या पाए जाते हैं? कॉस साइट्स पाए, स्पेशलाइज्ड न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस है, डीएनए सीक्वेंस है, जिसे क्या नाम देते हैं? ठीक है, जिस तरीके से eukaryotic telomere regions eukaryotic chromosomes को एक कह सकते हैं एक डिफाइंड स्ट्रक्चर में कन्वर्ट कर लेते हैं, कुछ प्रोटीन्स बाइंड होकर के टीलोमियर्स के एंड को प्रोटेक्ट करते हैं। समझ में आ रहा है? उनके अपने स्पेसिफिक क्या होते हैं? फंक्शन होते हैं। एक स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर में कन्वर्ट कर लिया जिससे लीनियर डीएनए मॉलिक्यूल डिग्रेड नहीं होते। उसी तरह से बैक्टीरियोफाज में जो कॉस साइट्स हैं इनका भी फंक्शन है, इन डीएनए सीक्वेंसेस की अपनी फंक्शनल इंपॉर्टेंस है। समझ में आ रहा है? इन्हीं कॉस साइट्स को किसमें लगा दिया जाएगा? प्लाज्मिड में। क्या इंपॉर्टेंस है उस पॉइंट को समझिए।
कॉस साइट्स की दो इंपॉर्टेंस है, सभी लोग ध्यान से समझिएगा कितनी इंपॉर्टेंस है, दो। समय आने पर ये कॉस साइट्स एक दूसरे से लिंक हो जाती हैं और डीएनए को सर्कुलर बना देती हैं। कैसा बना देंगी? सर्कुलर। और मैं आपको bacteriophage lambda साइकिल में पढ़ा चुका हूं कि bacteriophage lambda जैसे ही बैक्टीरियल सेल में इंटर करते हैं वो सर्कुलर हो जाते हैं। कैसे हो जाते हैं? ये सर्कुलराइजेशन किसकी वजह से है? कॉस साइट की। किसी ने मुझसे पूछा था कि वो सर्कुलर हो जाएगा विद इन कैप्सिड या बैक्टीरियल सेल में वो सर्कुलर होगा, किसी ने मुझसे क्वेश्चन किया था, समझ में आ रहा है। और उस समय मैंने कहा था कि समय आने पर बताऊंगा वो सर्कुलर कैसे हो जाता है, ठीक है। वो समय आ चुका है, कौन सर्कुलर कर देगा? Cos site. सो पहली इंपॉर्टेंस बताओ कॉस साइट की क्या है। एक तो सर्कुलराइजेशन कर देना, क्या करना? सर्कुलराइजेशन। ध्यान से समझिए, जो मैं बोल रहा हूं आगे अंग्रेजी में लिखा है, आप उसको घर जाके पढ़िएगा, जो भी समझा रहा हूं उस पर ध्यान ध्यान रखोगे। दूसरा, यही कॉस साइट बैक्टीरियोफाज के इस जीनोम को, इस डीएनए को पैक कराते हैं उसके कैप्सिड में। तो डीएनए पैकेजिंग में रोल किसका है? कॉस साइट का। ये दो काम किसके हैं? अब यहां पर समझिए, यदि हम लोग किसी प्लाज्मिड में दो कॉस साइट को प्लेस कर दें, किसमें? जैसे ये पहले प्लाज्मिड था, एक सर्कुलर स्ट्रक्चर था, क्या प्लेस कर दिया? Cos site. जैसे ही यहां पर कॉस साइट पर कट करेंगे दोनों क्या होंगे? एंड अलग हो जाएंगे और कैसा हो जाएगा? लीनियर। समझ में आ रहा है? ये कॉस साइट इस प्लाज्मिड को पैक करा देंगे bacteriophage lambda के कैप्सिड में। किसमें पैक करा लेंगे? समझ में आ रहा है? और ये नेचुरल इंफेक्शन कर सकते हैं वायरस की तरह। तो कॉस साइट के दो फंक्शन, एक सर्कुलराइजेशन और दूसरा कैप्सिड में पैकेजिंग का। समझ में आ रहा है? बाकी सारी कहानी plasmid vector जैसी। कैसी कहानी? जैसा पीयूसी वेक्टर आप पढ़ चुके हैं। रेप्लिकेशन ओरिजिन साइट कॉस्मिड की किसकी होगी? कॉलीवन की। एक एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन होगा, एक पॉली लिंकर होगा, मल्टीपल रिस्ट्रिक्शन साइट होगी, बस एडिशनल कौन होगा? तो जैसा पीयूसी वेक्टर आप पढ़ चुके हैं, सेम कॉन्सेप्ट है, केवल और केवल कॉस साइट को क्या किया? एडिशनली प्लेस कर लिया। समझ में आ रहा है? और ये कॉस साइट किसकी है? समझ में आ रहा है? अब ये क्या कर सकते हैं, आप जानते हैं कि प्लाज्मिड का मिनिमम साइज 1000 के भी हो सकता है, हो सकता है ना? प्लाज्मिड तो बहुत छोटे साइज के हैं ना, ठीक है। अभी आप लोगों ने पीयूसी वेक्टर्स को डेवलप किया है, या फिर हम लोग कहें कि हम लोगों ने P P B R three twenty seven की बात की, पीयूसी वेक्टर तो 3000 बेस पेयर से कम है, कम है या नहीं है? अब हम लोग इन पर बहुत बड़ा डीएनए लगा सकते हैं। कॉस साइट देने के बाद इसको क्या कर सकते हैं? बड़ा डीएनए लगा सकते हैं। और आप जानते हैं bacteriophage lambda के जीनोम में कैप्सिड में कितना डीएनए पैक हो सकता है बताइए? 52 केबी का, 3 केबी का यदि हम लोग क्या मान लें, प्लाज्मिड मान लें, 3 केबी का प्लाज्मिड मान लें तो 50 केबी डीएनए ऐड कर सकते हैं। मैं एक उदाहरण दे रहा हूं, समझ पा रहे हैं? अब हम लोग ज्यादा बड़े डीएनए को क्या कर सकते हैं, क्लोन कर सकते हैं। किसके द्वारा? कॉस्मिड के द्वारा। ठीक है, आप लोगों में कौन से लोग ऐसे हैं जो रियली में इस कॉन्सेप्ट को नहीं समझ पाए हैं? दोबारा बताएं भी समय। प्लाज्मिड में क्या लगा लेंगे? Cosmids are cloning vector with combined properties of plasmid and bacteriophage lambda vector. A cosmid is basically a plasmid that carries a cos site. ठीक है, carries cos site, ए ना बोले, वैसे दो cos site होंगी, ये ध्यान रखना है। Cosmids can carry about 45 KB of cloned DNA. मैंने अभी आपसे क्या कहा, प्लाज्मिड का साइज बहुत छोटा हो सकता है ना। पीयूसी वेक्टर का साइज कितना था? 28.5, ऐसे ही था ना? अरे गलत है, 2.85, समझ में आ रहा है? 2.8, अरे 3000 बेस पेयर से भी कैसे थे, कम थे, समझ में आ रहा है? मैं वही कॉन्सेप्ट तो आपके सामने रख रहा हूं। एक प्लाज्मिड कितने बेस पेयर का है? 3000 का मान लेते हैं, उसी में क्या लगा दिया? कॉस साइट। और बैक्टीरियोफाज में पैक कितना हो सकता है? 52 के बी पैक हो सकता है ना। तो आप देखिए लगभग 50 केबी का एडिशनल डीएनए लगा सकते हैं ना। कितना डीएनए ले जा सकता है? 45 केबी का डीएनए ले जा सकता है। मुझे लग रहा है इस फैक्टर पर आप लोग ध्यान नहीं दे रहे हैं। कॉस्मिड इसका मतलब बेहतर है किससे? रिप्लेसमेंट वेक्टर से। ठीक है, these vector replicate as a plasmid, क्योंकि यहां पर जो रेप्लिकेशन ओरिजिन साइट है वो प्लाज्मिड की है, कॉल ई वन की है। अब ऐसे समझ लो ये रेप्लिकेट करते हैं प्लाज्मिड की तरह, व्यवहार करते हैं प्लाज्मिड की तरह, लेकिन इनके पास जो कॉस साइट है वो उन्हें सर्कुलर बनाती है और बैक्टीरियोफाज के जीनोम में क्या करेंगी, पैक करा देंगी। ये समझ में आ रहा है? ठीक है, and employ lambda phage packaging to select for the recombinant plasmid in E coli. ठीक है, अब इसमें देखो इन, इस जो कॉस्मिड्स होते हैं उनमें कौन कौन से कंपोनेंट है और वो किसके हैं। ठीक है, col E one replication origin site, antibiotic resistance gene होगा, जैसे यहां पर एम्पीसिलिन है, टेट्रासाइक्लिन हो सकता है as a marker, suitable polylinker and lambda cos site, ये ध्यान रखेंगे। ये कौन है? तो कॉस्मिड क्या है, कितना डीएनए ले जा सकते हैं, प्लाज्मिड के साथ फाज के कौन से पोर्शन लिंक है, इसे ध्यान रखना है। ठीक है, lambda lambda cohesive end are called जो स्टैगर्ड एंड है bacteriophage lambda के, उनको क्या कहते हैं? Cos site. And they play two distinct roles during the lambda infection cycle. दो रोल, एक तो सर्कुलराइजेशन करना, ठीक है। फर्स्ट देखिए, they allow molecule necessary for insertion into bacterial genome. आप जानते हैं बैक्टीरियोफाज के बारे में आपने पढ़ा, वो पहले कैसे हो जाएगा? सर्कुलर हो जाएगा और then bacterial genome के साथ क्या होता है? इंसर्ट हो जाता है, इंटीग्रेशन के लिए जरूरी। दूसरा कौन है? Serve as the site for enzymes which package the DNA molecule into the phage protein coat. जरा देखिए यहां पर ये प्रेजेंट है bacteriophage lambda का जीनोम और ये इसकी कॉस साइट है। जो एंजाइम bacteriophage lambda के जीनोम को पैक करते हैं उसके कैप्सिड में, वो कॉस साइट को ही रिकॉग्नाइज करते हैं। किसको रिकॉग्नाइज करेंगे? जैसे मैं हूं एंजाइम, थोड़ी देर के लिए माना कि समझ में आ रहा है, और मैं इसमें क्या पैक कर रहा हूं? बैक्टीरियो, अरे भाई क्या पैक करूंगा बैक्टीरिया, मैं जब एंजाइम हूं तो bacteriophage lambda का डीएनए तो पैक करूंगा। तो मनोज बुक बोल रहे हो, बुक ऐड करें, यहां ध्यान दीजिए, इसमें क्या पैक करेंगे? Bacteriophage lambda का जीनोम। Bacteriophage lambda लगातार रेप्लिकेट कर रहा है बैक्टीरिया के साइटोप्लाज्म में। किसमें रेप्लिकेट कर रहा है? साइटोप्लाज्म में। और ये जो रेप्लिकेशन की प्रक्रिया चल रही है वो रोलिंग सर्कल मॉडल के थ्रू चल रही है। कैसे चल रही है? रोलिंग सर्कल, ऐसे समझ लीजिए, ठीक है। एंड पर क्या है? कॉस साइट। यहां पर क्या है? Cos site. जैसे ही अगले एंड पर पहुंचेंगे क्या प्रेजेंट होगी? Cos site. तो एक सर्कल कंप्लीट हुआ तो एक कॉस साइट यहां, एक कॉस साइट यहां, दूसरी कॉस साइट, तीसरी यहां। इस तरह से बिना रेप्लिकेशन टर्मिनेशन हुए रोलिंग सर्कल रेप्लिकेशन होता रहता है, ठीक है। रोलिंग सर्कल रेप्लिकेशन के लिए हमारा एक वीडियो पड़ा है यूट्यूब पर, सभी लोग आप जा करके देखिएगा। तो रोलिंग सर्कल रेप्लिकेशन में सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए क्या हो सकता है? लगातार, ठीक है, रेप्लिकेट होता है, समझ में आ रहा है। लेकिन यहां पर डबल स्टैंडर्ड डीएनए बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं? मान लो ये सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए है, कैसा डीएनए है, और ये कौन सा प्राइम? Three prime. यहां पर क्या लगाया? प्राइमर। अब डीएनए पॉलीमरेज इसे भी तो रेप्लिकेट करते जा रहे हैं। तो रोलिंग सर्कल रेप्लिकेशन से जो सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए बाहर आ रहा है उस पर प्राइमर लगा करके डीएनए पॉलीमरेज से किसमें कन्वर्ट कर रहे हैं? Double stranded. अब देखिए वायरस का जो जीनोम है वो विदाउट रेप्लिकेशन टर्मिनेशन लगातार रेप्लिकेट होता जा रहा है। एक जीनोम ये, दूसरा जीनोम, तीसरा जीनोम आगे, लेकिन एक फाज एक कैप्सिड के अंदर कितने जीनोम जाने चाहिए? एक। तो देखो ये पैकेजिंग चल रही है, समझ में आ रहा है? जैसे ही एक कॉस साइट रिकॉग्नाइज हुई, एंजाइम्स इसको पैक करना शुरू कर देते हैं। तब तक पैक करेंगे जब तक कि दूसरी कॉस साइट कांटेक्ट में ना आए। जैसे ही दूसरी कॉस साइट कांटेक्ट में आएगी इसे कट कर देंगे। क्या करेंगे? और फिर दिन इसके बाद दूसरे फाज में इसको इंसर्ट करना शुरू कर देंगे। ये किसकी इंपॉर्टेंस है? कॉस साइट की। अब यहां पर जरा देखो, जो bacteriophage lambda का जीनोम है वो सर्कुलर है या लीनियर है? लीनियर। बैक्टीरिया के साइटोप्लाज्म में यही कॉस साइट उसे कन्वर्ट कर देंगे सर्कुलर में। समझ में आ रहा है? तो एक प्लाज्मिड को कॉस साइट दे करके मॉडिफाई कर दिया कि वो एज ए बैक्टीरियोफाज जीनोम भी फंक्शन कर सकता है, वो सर्कुलराइज भी हो जाएगा और बैक्टीरिया फाज के बैक्टीरियोफाज के जीनोम में पैक भी हो जाएगा। कितना डीएनए पैक कर सकते हैं बैक्टीरियोफाज के जीनोम में? 52 के भी। इसका मतलब बहुत बड़ा साइज हम लोग अपने डिजायर्ड डीएनए का ऐड कर सकते हैं। इसी वजह से आपने अभी पीछे देखा कि 55 केबी का डीएनए हम लोग कॉपी कर सकते हैं। उम्मीद कर रहा हूं आप सभी लोग इस केस को समझ पाए होंगे। ठीक है, कैसे असेंबल करते हैं सभी लोग ध्यान दीजिए। ये क्या है? ये है वेक्टर, ये प्लाज्मिड है। ये कौन सा वेक्टर है? Plasmid vector. अरे भाई कौन सा वेक्टर है? plasmid vector है, ध्यान रखोगे। plasmid vector को क्या किया? कट किया। ये देखिए S C A one restriction site है। S C A one restriction site को हम लोगों ने एंजाइम से कट किया, कैसा हो गया? लीनियर। ध्यान रखेंगे। <coughs> फिर किससे डाइजेस्ट किया? BAM H one, यहां पर कट करेगा ना, कैसे एंड जनरेट होंगे? स्टैगर्ड, दोनों एंड पर प्लेस कर दिया। बताइए बहुत साइड। ठीक है, यहां पर देखिए बैम एच वन से हम लोगों ने यूज किया तो बैम एच वन ये है ना। ठीक है, यहां पर हमारे पास क्या है? सोर्स डीएनए है। सोर्स डीएनए को बैम एच वन से कट किया, फ्रेगमेंट मिले। तो आप यहां पर देखिए ये हमारे पास डीएनए है ना, लीनियर। प्लाज्मिड को कट किया, कैसा हो गया? लीनियर। प्लाज्मिड को बैम एच वन से कट किया तो दो फ्रेगमेंट हो जाएंगे। कितने फ्रेगमेंट हो जाएंगे? दो फ्रेगमेंट। आप देखिए यहीं पर तो कट होगा, तो इतना फ्रेगमेंट ये हो गया, इतना फ्रेगमेंट ये हो गया। यहां से उठा करके डीएनए को बीच में प्लेस कर दिया, क्योंकि डिजायर्ड डीएनए को भी बैम एच वन से कट किया था। यहां पर हम लोगों ने क्या किया? सेट कर दिया। अरे जैसा अभी इंसर्शन वेक्टर पढ़ रहे, कट कर दिया ना। एंड पर क्या है? एंड पर क्या है? Cos site. यहां पर देखिए क्या है? Cos site. यदि यहां पर ये प्लाज्मिड होता, कॉस साइट ना लगाते तो बाद में हम क्या लगा देते? कॉस साइट लगा दिया ना। अब यहां पर आप देख सकते हैं, इस पूरे स्ट्रक्चर को देखें, ये पोर्शन प्लाज, ये कॉस साइट किसकी है? बैक्टीरियोफाज की। कॉस साइट किसकी है? बैक्टीरियोफाज की। बाकी रेप्लिकेशन ओरिजिन साइट और जो रेजिस्टेंस जीन है वो प्लाज्मिड की। ये हमारा डिजायर्ड डीएनए।
समझ में आ रहा है? अब यदि लीनियर भी है तो कॉस साइड इसे क्या करेंगे, सर्कुलराइज भी कर देंगे और इसकी पैकेजिंग भी डायरेक्ट कर लेंगी। बैक्टीरियोफाज के हेड में क्या होंगे, ये पैक हो जाएंगे। <coughs> उम्मीद कर रहा हूं आप सभी लोग समझ गए होंगे। ये समझ में आ रहा है? तो कौन सा वेक्टर आप लोग पढ़ रहे थे? Cosmids. ठीक है, आपको ये सारी कहानी नहीं पूछी जाएगी, Cosmids क्या है और कैसे प्रिपेयर किए हैं उसके बारे में पूछा जाएगा, उनके क्या कैरेक्टरिस्टिक्स। ठीक है, पीयूसी वेक्टर की तरह आपको ध्यान रखना है, बस एडिशनली क्या है, कॉस साइड। इस वजह से ये वेक्टर्स यू पैक हो सकते हैं bacteriophage lambda के कैप्सिड में, समझ में आ रहा है? और इस तरह से एक नेचुरल इंफेक्शन किया जा सकता है, नेचुरली बैक्टीरिया को इन्फेक्ट किया जा सकता है इस तरह के recombinant dna से। समझ में आ रहा है? मैं उम्मीद कर रहा हूं आप सभी लोग समझ गए होंगे। अगली क्लास में मैं आपको पढ़ाऊंगा Cosmids. क्या पढ़ाऊंगा? बैक्टीरियल आर्टिफिशियल क्रोमोसोम, और वहीं पर हम लोग बात करेंगे शटल वेक्टर्स। इसकी बात करेंगे शटल वेक्टर। जैसे एक आपने नाम सुना होगा कोलंबिया शटल का, एक ग्रह से दूसरे ग्रह पर जाने के लिए, एक प्लेनेट से दूसरे प्लेनेट पर जाने के लिए कौन सी मशीन का यूज करते हैं? उसी तरह से ऐसे वेक्टर जो एक बैक्टीरिया ठीक में भी यूज किया जा सके और फिर दूसरी स्पीसीज के बैक्टीरिया में भी यूज किए जा सके, उनको क्या बोलते हैं? शटल वेक्टर्स। क्या कैरेक्टर होंगे उनको आगे डिस्कस करेंगे। ठीक है, सभी लोगों को मेरा नमस्कार। क्वेश्चन किसी को पूछना है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है क्वेश्चन का टाइम अब खत्म हो गया है।